हेलो एवरीवन, मेरा नाम है शिवान और आप देख रहे हो Engineering Wala Bhaiya. जैसे कि आपको पता है, SQL एक ऐसा स्किल्स जो कि data science and data analytics दोनों ही रोल के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जब भी हम किसी भी Data Science और Data Analytics जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो मोस्टली ड्यूरिंग द इंटरव्यू जो इंटरव्यूअर होता है वो पाइथन और SQL क्वेश्चन से स्टार्ट करता है, कोडिंग क्वेश्चन से इंटरव्यू स्टार्ट करता है, राइट। सो इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं complete data analytics projects using SQL। इस प्रोजेक्ट को मैं थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया हूं। फर्स्ट जो है हमारा बिगिनर, जिसमें हम एट टू टेन क्वेश्चन डिस्कस करेंगे and slowly intermediate questions start करेंगे। Intermediate क्वेश्चंस में अगेन एट टू टेन क्वेश्चंस मैं डिस्कस करूंगा एंड वन टू टू क्वेश्चंस आपको एज ए असाइनमेंट्स बनाना है। अप्रोच मैं डिस्कस करूंगा, SQL क्वेरी आपको खुद से लिखना पड़ेगा जो भी असाइनमेंट्स मैं दूंगा। इसी तरह हम नेक्स्ट स्टेप जंप करेंगे अपने एडवांस स्टेप में। एडवांस स्टेप में जहां पे मैं सेवन टू एट क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा and again one to two questions आपको एज ए असाइनमेंट करना है एंड कमेंट सेक्शन में आंसर बताना है। अब डिस्कस कर लेते हैं इस वीडियो से आपको क्या सीखने को मिलेगा एंड क्यों आपको ये complete data analytics project video देखना चाहिए। इस वीडियो में फर्स्ट आप SQL क्वेरी बिल्ड करना सीखोगे, कैसे किसी भी डेटा का कंप्लीट आप एनालिसिस कर सकते हो यूजिंग SQL। सेकेंड, जो भी आप प्रोजेक्ट अभी हम कर रहे हैं सेम प्रोजेक्ट आप अपने रिज्यूमे में ऐड कर सकते हो। थर्ड, आपका इंटरव्यू कॉल्स आने का चांसेस बढ़ जाएगा अगर आप इस तरह का कंप्लीट SQL का प्रोजेक्ट अपने रिज्यूमे में ऐड करते हो तो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, इस वीडियो का टारगेट है 500 लाइक्स। सो आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड अगर आपको लग रहा है इस वीडियो से आप कुछ सीखे हो तो प्लीज़ वीडियो को अपने दोस्तों एंड अपने लिंक्डइन हैंडल पे भी जरूर शेयर करना। सो चलो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पॉइंट से, जो कि है हमारा बिगिनर। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, ओपन करता हूं मैं अपना MySQL वर्कबेंच, उसमें टेबल क्रिएट करते हैं एंड टेबल क्रिएट करने के बाद डेटा सेट को लोड करते हैं and then one by one हम लोग क्या करेंगे, बिगिनर लेवल जो भी क्वेश्चन है उसको सोल्व करना स्टार्ट करेंगे। तो चलो ओपन करता हूं मैं अपना टर्मिनल। तो जैसे कि आप टर्मिनल में देख सकते हो, सबसे पहले मैं क्या किया हूँ, यहाँ पे एक डेटाबेस क्रिएट किया हूँ कंपनी नाम से। डेटाबेस क्रिएट करने के बाद क्या किया हूँ मैं, यहाँ पे टू टेबल बनाया हूँ। फर्स्ट जो टेबल है वो हमारा जॉब्स है, जिसमें क्या क्या है, इंटीजर आईडी है, वर्क ईयर है, एक्सपीरियंस लेवल है, एम्प्लॉयमेंट टाइप है, जॉब टाइटल है, सैलरी है, salary currency, salary in USD, employer residence, remote ratio, company location, company size. So ये सारे डेटा है मेरे पास, कौन से टेबल में, जॉब्स टेबल में। एंड जो सेकेंड टेबल है वो क्या है हमारे पास, कंपनी टेबल है, जिसमें आईडी है एंड कंपनी का नाम है। मैं क्या करता हूँ, इसको यूज करता हूँ, यूज कंपनी डेटाबेस, एंड उसके बाद दोनों आपको टेबल को सबसे पहले बताता हूँ मैं। उससे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको टेबल बनाना है। टेबल बनाने के बाद आपको यहाँ पे रिफ्रेश कर लेना है इस चीज़ को। जैसे ही आप रिफ्रेश करोगे यहाँ पे आपका जो भी डेटाबेस आप क्रिएट किए हो, डेटाबेस का यहाँ पे डेटाबेस नाम आ जाएगा। डेटाबेस नाम आने के बाद दो, जो टेबल आप लोगों ने यहाँ पे क्रिएट किया है, दो टेबल, वो दोनों टेबल आ जाएगा हमारे पास यहाँ पे। तो जैसे देखिए देख सकते हो आप, companies table and jobs table आ चुका है। अब अगर आपको यहाँ पे डेटा सेट लोड करना है तो डेटा सेट लोड करने के लिए क्या करोगे आप, डायरेक्ट यहाँ पे राइट क्लिक करोगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन आता है टेबल डेटा इंपोर्ट। सो इस पर आप क्लिक करोगे, जो टेबल में जो डेटा आपको इंपोर्ट करना है, मेक श्योर कि सेम सिलेक्ट करो, सेम टेबल आप सिलेक्ट करो। जैसे कि मुझे कंपनीज टेबल में डेटा को इंपोर्ट करना था तो सेम सिलेक्ट करके राइट क्लिक एंड then उसके बाद आप यहाँ पे डेटा इंपोर्ट कर सकते हो। जैसे ही आप यहाँ पे डेटा इंपोर्ट क्लिक करोगे, यहाँ पे आपके पास आ जाएगा कि ठीक है, अब आप अपना डेटा सेट सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ से आप ब्राउज करके जो भी आपका डेटा सेट है वो डेटा सेट आप यहाँ से सिलेक्ट कर लोगे, ठीक है। सो, जैसे कि डीएस सैलरी है तो डीएस सैलरी सिलेक्ट करके ओपन करोगे एंड नेक्स्ट नेक्स्ट करके इसको फिनिश कर दोगे। सेम इसी तरह आप जॉब्स का जो आपके पास डेटा सेट है, जॉब्स वाले डेटा सेट को भी आप लोड करोगे, ठीक है। अब आपका डेटा सेट लोड हो चुका है, टेबल क्रिएट हो चुका है। अब मैं आपको क्या करता हूँ, दोनों डेटा को दिखाता हूँ। So select star from jobs, run करता हूँ मैं इसको। जैसे ही रन करूंगा यहाँ पे देखो कंप्लीट डेटा सेट जो है मेरा लोड हो चुका है, कंप्लीट डेटा सेट मेरा लोड हो चुका है। सेकेंड टेबल इसी तरह मैं आपको बताता हूँ, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम कंपनीज, जो कि है कंपनीज टेबल है अपना, और उसमें क्या क्या था हमारे पास, उस टेबल में था आईडी एंड कंपनी का नाम। तो दोनों डेटा जो है हमारे पास आ चुका है, ठीक है। सो हमारा डेटाबेस क्रिएट हो चुका है, टेबल क्रिएट हो चुका है, डेटा सेट भी हम लोग इंपोर्ट कर चुके हैं अपने MySQL workbench में। अब क्या करते हैं, अब स्टार्ट करते हैं अपना beginner level question. So beginner level question start करने के लिए चलते हैं अपने स्लाइड पे। सो हमारा ये स्लाइड है, इस स्लाइड में हम लोग स्टार्ट करते हैं first question beginner level question से। सो फर्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा, क्या है क्वेश्चन हमारा first, what is the average salary for all the jobs in the data set. What is the average salary for all the jobs in the data set. So हमें क्या करना है, हमें एवरेज सैलरी फाइंड आउट करना है, जो भी एवरेज सैलरी है कहाँ पे, हमारे डेटा सेट में। सो उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें, चलो क्वेरी लिखते हैं एवरेज फंक्शन का यूज करके। सो सेलेक्ट एवरेज ऑफ, क्या एवरेज करना है हमें, सैलरी एवरेज फाइंड आउट करना है। सो सैलरी और क्या है, इसको मैं क्या करता हूँ एज ए एलियाज सेट कर देता हूँ। सो एज एवरेज सैलरी फ्रॉम कहाँ से, हमारे पास कौन से टेबल से है, जॉब्स टेबल से हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं। सो जॉब्स, उसके बाद क्या करेंगे, सेलेक्ट करते हैं इसको, रन करते हैं। क्या है हमारे पास जो आउटपुट आ रहा है, क्या है हमारे पास one lakh eighty eight thousand six hundred ninety six जो है क्या है, एवरेज सैलरी है हमारे डेटा सेट में। ठीक है, तो ये है हमारे पास आंसर फर्स्ट क्वेश्चन का। क्या था हमारे पास क्वेश्चन, क्वेश्चन था हमारे पास what is the average salary for all the jobs in the data set. अब सॉल्यूशन चेक कर लेते हैं, जो कि सॉल्यूशन हमारे पास स्लाइड में है, उस सॉल्यूशन को भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सो सॉल्यूशन क्या है, select average salary as average salary from jobs. तो यहाँ पे हम लोग क्या यूज कर रहे हैं, एवरेज फंक्शन का यूज करके एवरेज सैलरी फाइंड आउट कर रहे हैं। ठीक है, तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्या, what is the highest salary in the data set and which job role does it correspond to. हमें फाइंड आउट करना है कि हाईएस्ट सैलरी कौन से जॉब रोल का है, वो चीज़ हमें फाइंड आउट करना है। तो चलो उसके लिए फिर से अब हम लोग क्या करते हैं, SQL का क्वेरी लिखते हैं। सो सेकेंड क्वेश्चन है हमारे पास, उसके लिए सिलेक्ट, हमें हाईएस्ट सैलरी फाइंड आउट करना है। तो उसके लिए हमारे पास क्या होता है, मैक्स फंक्शन होता है SQL में। सो मैक्स फंक्शन हम लोग यूज कर रहे हैं। क्या करना है, सैलरी फाइंड आउट करना है, मैक्सिमम सैलरी। सो इसको मैं क्या करता हूँ, as highest salary as a alias set कर देता हूँ। और ये कहाँ से आ रहा है हमारे पास, ये जो डेटा आ रहा है फ्रॉम जॉब से आ रहा है, जॉब से आ रहा है। बट ये हमारे पास क्या है, हाईएस्ट सैलरी आएगा। बट हमारा क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, highest salary in the data set and in which job roles does it correspond to. So हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सा जॉब रोल इससे एसोसिएटेड है। तो जॉब रोल चेक करने के लिए चेक कर लेते हैं कौन सा कॉलम है हमारे पास। सो यहाँ पे हमारे पास कॉलम है जॉब टाइटल। सो इसको क्या करता हूँ, यहाँ पे हमें डिफाइन करना पड़ेगा highest salary comma and then हमें जॉब टाइटल सेलेक्ट करते हैं इस चीज़ को, रन करता हूँ मैं फिर से। सो हमारे पास क्या है आउटपुट, जो मशीन लर्निंग इंजीनियर है, जॉब टाइटल क्या है, मशीन लर्निंग इंजीनियर, उसका सबसे ज़्यादा सैलरी है। ठीक है, क्या है सैलरी, थ्री करोड़ फोर्टी लाख, थ्री करोड़ फोर्टी लाख एम एल इंजीनियर का, जो M L engineer job profile है उसका हाईएस्ट सैलरी है। ठीक है, तो सेम था हमारे पास second question, what is the highest salary in the data set and which job roles does it correspond to. तो क्या था job title ML engineer, salary क्या था, थ्री करोड़ फोर्टी लैक्स। ठीक है, इसका आप सॉल्यूशन देख लेते हैं सेम स्लाइड में हम लोग। सो सॉल्यूशन क्या है, सेलेक्ट मैक्स फंक्शन का यूज करके salary, highest salary find out करेंगे। Job titles from where, from our jobs table. ठीक है, तो ये हमारे पास सेकंड क्वेश्चन का आंसर हो गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the average salary for data scientist in US. Data scientist जो है यूएस में, यूएस लोकेशन में, उसका हमें क्या फाइंड आउट करना है, एवरेज सैलरी फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हमें वेयर कंडीशन का यूज करना पड़ेगा। तो चलो उसके लिए SQL का क्वेरी लिखते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। So select सिलेक्ट क्या करना है हमें, हमें फाइंड आउट करना है average salary. So average salary और इसको एज एलियास सेलेक्ट कर देते हैं। So as average salary from where, from our jobs table. उसके बाद क्या था क्वेश्चन में हमारे पास, क्वेश्चन में था कि क्या होना चाहिए, जॉब्स डेटा साइंटिस्ट होना चाहिए, कौन से लोकेशन में होना चाहिए, यूएस लोकेशन में होना चाहिए। तो चलो अब वेयर कंडीशन यहाँ पे ऐड करते हैं हम लोग। So where, where job title, job title equal to क्या होना चाहिए, जॉब टाइटल होना चाहिए data scientist. So data scientist and, and क्या होना चाहिए हमारे पास, सेकेंड जो है लोकेशन क्या होना चाहिए, कंपनी का लोकेशन होना चाहिए यूएस। सो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, कंपनी लोकेशन इसको कॉपी करता हूँ यहाँ पे, कंपनी लोकेशन इक्वल टू क्या करता हूँ, यूएस, ठीक है, यूएस सेलेक्ट करता हूँ इस चीज़ को। मैं अब सारे क्वेरी को रन करता हूँ। अभी देखो हमारे पास क्या आ रहा है, एवरेज सैलरी, एवरेज सैलरी क्या आ रहा है, one lakh sixty two thousand five hundred forty eight जो है एवरेज सैलरी है। कौन से प्रोफाइल का, डेटा साइंटिस्ट का, कौन से लोकेशन में, यूएस लोकेशन में। इसका सॉल्यूशन चेक कर लेते हैं अब अपने स्लाइड में। सो क्या है हमारे पास solution, select average salary as average salary alias हम लोग सेट कर रहे हैं from jobs table where job title data scientist and location क्या है, यूएस है। हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, मैक्स एवरेज फंक्शन का यूज कर रहे हैं एंड सेकेंड वेयर कंडीशन हम लोग यूज कर रहे हैं इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर। सो क्या है हमारे पास question number four, what is the number of jobs available for each job title. जैसे कि हम लोगों ने देखा कि हमारे जो जॉब टाइटल है उसमें मल्टीपल जॉब्स अवेलेबल है, ML engineer, data scientist, big data engineer, data scientist and many more, ठीक है। तो हमें फाइंड आउट करना है कि एक जॉब टाइटल के लिए कितने जॉब्स अवेलेबल है, ठीक है। उसी तरह सारे जॉब टाइटल के लिए कितने कितने जॉब्स अवेलेबल है, तो वो चीज़ हमें फाइंड आउट करना है। तो चलो उसके लिए फिर से अब हम लोग SQL का क्वेरी लिखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the number of jobs available for each job title. So लिखते हैं उसके लिए क्वेरी, सेलेक्ट क्या करना है हमें, job title. So select job title and यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं, काउंट फंक्शन का मैं यूज करने वाला हूँ। सो काउंट स्टार, क्योंकि सारा ही काउंट करना है मुझे। सो स्टार एज क्या करता हूँ, नंबर ऑफ जॉब्स। ये कहाँ से हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं, सो हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं फ्रॉम जॉब्स टेबल से एंड इसको क्या कर देंगे हम लोग, ग्रुप बाय कर देते हैं जॉब टाइटल के फॉर्म में। So group by, group by job title select करता हूँ इस कंप्लीट क्वेरी को, रन करते हैं।
देखो हमारे पास आ गया आउटपुट। मशीन लर्निंग इंजीनियर के लिए कितना जॉब अवेलेबल है, 34। डेटा साइंटिस्ट के लिए 840 जॉब्स अवेलेबल है। अप्लाइड डेटा साइंटिस्ट के लिए 58, data analyst के लिए 612, डेटा मॉडलर के लिए 2, रिसर्च इंजीनियर के लिए 37 एंड सो ऑन सो ऑन। आप यहाँ पे देख सकते हो job titles and number of jobs. यही चीज़ें हमें फाइंड आउट करना था। क्या फाइंड आउट करना था? What is the number of jobs available for each job title. Job title में एक जॉब टाइटल के लिए कितने जॉब्स अवेलेबल है, वो सारी चीज़ें हमें फाइंड आउट करना था। चलो अब आंसर देख लेते हैं हम लोग अपने स्लाइड में। सो क्या है हमारे पास आंसर यहाँ पे, select job titles count as number of jobs, alias set कर रहे हैं यहाँ पे फ्रॉम जॉब्स एंड इसको ग्रुप बाय कर दे रहे हैं किस चीज़ को, जॉब टाइटल को, सो डैट कि हमें कंप्लीट जॉब टाइटल के हिसाब से हमें सारा काउंट मिल जाए किस चीज़ का, कितने जॉब्स अवेलेबल है। ठीक है, तो ये हमारे पास फोर्थ क्वेश्चन का आंसर हो चुका है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या है next question, what is the total salary paid for all data analyst jobs in D. DE कोई लोकेशन है हमारे पास, जो हमारे डेटा है उसमें, उस लोकेशन में हमें फाइंड आउट करना है क्या, टोटल सैलरी किसका, data analyst role का। ठीक है, तो चलो उसके लिए अब हम लोग SQL क्वेरी लिखते हैं। सो नेक्स्ट क्या है हमारे पास, सिलेक्ट, जैसे कि हमें पता है क्या है हमारे पास क्वेश्चन में, total salary. So total salary के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, सम फंक्शन का यूज करते हैं। So sum of salary, salary और इसको एज ए एलियाज मैं सेट कर देता हूँ। So sum salary from where, from jobs and उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग करेंगे वेयर कंडीशन का यूज। सो वेयर क्या है हमारे पास क्वेश्चन में, टाइटल क्या है, data analyst होना चाहिए। सो टाइटल इक्वल टू क्या होना चाहिए, data analyst. So data, data analyst, make sure कि आप स्पेलिंग जो है करेक्ट स्पेलिंग लिखो। एंड, एंड क्या है दूसरा कंडीशन, दूसरा कंडीशन है हमारे पास job title and job location क्या होना चाहिए, जॉब्स इन डीई लोकेशन में होना चाहिए। तो चलो कंपनी लोकेशन आप सेट करते हैं यहाँ पे। So company location, company, company location क्या होना चाहिए, कंपनी लोकेशन जो होना चाहिए वो डीई होना चाहिए। सिलेक्ट करता हूँ कंप्लीट क्वेरी को, रन करते हैं। अब देखते हैं क्या आउटपुट आता है हमारे पास। सो आउटपुट आ रहा है 54,000 क्या सम सैलरी, और हमारे पास क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, what is the total salary paid for all the data analyst. So total salary paid, so इसको मैं क्या करता हूँ एलियाज भी यहाँ पे कर देता हूँ टोटल सैलरी पेड। ठीक है, सिलेक्ट करता हूँ, रन करता हूँ फिर से। तो जैसे कि आप आउटपुट देख सकते हो कितना है, 54,000 कंप्लीट टोटल सैलरी पेड किया जा रहा है किसको, डेटा, एक data analyst को, और उसका रोल कहाँ पे है, कंपनी लोकेशन कहाँ पे है, डी में है, और रोल क्या है, data analyst role के लिए टोटल 54,000 मनी पेड किया जा रहा है। ठीक है, तो ये चीज़ें हमें फाइंड आउट करना था। चलो चेक कर लेते हैं अब अपना आंसर अपने स्लाइड में। सो क्या है हमारे पास आंसर, Select sum of salary as total salary paid, इसको एज एलियाज सेलेक्ट कर रहे हैं हम लोग, from jobs where job title क्या होना चाहिए, Data analyst, एंड लोकेशन क्या होना चाहिए, डी लोकेशन में हमें फाइंड आउट करना था। तो हम लोगों ने फाइंड आउट कर लिया 54,000 जो है टोटल सैलरी पेड किया जा रहा है किसको, एक Data analyst को। लोकेशन क्या है उसका, डीई लोकेशन है, ठीक है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या है हमारे पास next question, what are the top 5 highest paying job titles and their corresponding average salary. हमें फाइंड आउट करना है top 5 highest paying job titles and उसका एवरेज सैलरी क्या है, ठीक है। तो उसके लिए फिर से अब हम लोग क्या करते हैं, ओपन करता हूं मैं अपना माई SQL वर्कबेंच, लिखते हैं SQL का क्वेरी। सो सिलेक्ट, क्या सिलेक्ट करना है, सबसे पहले हमें जॉब टाइटल सिलेक्ट करना है। सो जॉब टाइटल एंड उसके बाद हमें एवरेज, एवरेज क्या निकालना है, एवरेज निकालना है सैलरी का। सो सैलरी, और इसको एज ए एलियाज में सेट कर देता हूँ। So average salary, average salary, ठीक है। सो यहाँ पे हमारे पास एवरेज सैलरी आ जाएगा, क्यों, क्योंकि हमें एवरेज सैलरी भी फाइंड आउट करना है और top 5 highest paying job title find out करना है, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया, टाइटल को डिफाइन किया हूँ, ठीक है। ये कहाँ से आ रहा है हमारे पास, फ्रॉम, फ्रॉम जॉब्स टेबल से आ रहा है, ठीक है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, ग्रुप बाय करके ऑर्डर बाय करूंगा किसको, एवरेज सैलरी को, और उसके बाद लिमिट सेट कर दूंगा कितना, 5। सो चलो डिफाइन करते हैं इसके, उसके लिए ग्रुप बाय, ग्रुप बाय किसको हम लोग ग्रुप बाय करने वाले हैं, ग्रुप बाय हम लोग करने वाले हैं जॉब टाइटल को, एंड ऑर्डर बाय मैं करने वाला हूं, ऑर्डर बाय किसको करने वाला हूं, अपने एवरेज सैलरी को जो हम लोग एलियास सेट कर किए हैं, एंड उसके बाद डिसेंडिंग ऑर्डर में क्या करता हूं, लिमिट 5 सेट कर देता हूं। सो डिसेंडिंग लिमिट 5, लिमिट 5 सिलेक्ट करता हूं, इस कंप्लीट क्वेरी को रन करता हूं, देखते हैं हमारे पास आउटपुट आता है या नहीं। ओके, सो हमारे पास आउटपुट आ गया है, क्या क्या है, top 5 highest paying job, first है लीड डेटा साइंटिस्ट, जैसे कि हम लोगों को पता है लीड डेटा साइंटिस्ट को सबसे ज़्यादा सैलरी मिलता है। उसके बाद data analyst, data analyst lead को, BI data analyst, head of data science and lead data analyst. यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट रोल हो सकता है, जैसे कि Data Analytics लीड और लीड Data Analytics. सो ये डिफरेंट डिफरेंट कंपनी के ऊपर जो है डिफरेंट डिफरेंट रोल यहाँ पे मेंशन किया गया है, ठीक है। बट जैसे कि आप देख सकते हो टॉप 5 हमें फाइंड आउट करना था हाईएस्ट पेइंग जॉब एंड उसका average salary. So lead data scientist का एवरेज सैलरी ये रहा, Data Analytics का ये रहा, बीआई एनालिस्ट का ये रहा, एंड सो ऑन। हमारे पास टॉप 5 हाईएस्ट पेइंग जॉब आ चुका है एंड उसका एवरेज सैलरी आ चुका है। चलो चेक करते हैं अपने पीपीटी में इसका आंसर। सो क्या है हमारे पास इसका answer, select job title, average salary as average salary from jobs, group by कर रहे हैं किसको, जॉब टाइटल को, एंड ऑर्डर बाय कर रहे हैं एवरेज सैलरी को, और डिसेंडिंग ऑर्डर में क्या कर रहे हैं, लिमिट 5 सेट कर रहे हैं, सो डैट कि वन बाई वन हमें टॉप 5 हाईएस्ट पेइंग जॉब्स जो है वो आउटपुट आ जाए। ठीक है, तो सेम आउटपुट आ चुका है हमारे पास। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या है हमारे पास next question, what is the number of jobs available in each location. What is the number of jobs available in each location. हमें क्या फाइंड आउट करना है, ईच लोकेशन में कितने जॉब्स अवेलेबल है, जो भी लोकेशन हमारे डेटा सेट में है, तो वो चीज़ हमें फाइंड आउट करना है। तो चले ओपन करता हूँ मैं अपना वर्क बेंच, क्वेरी लिखना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, देखो इस टाइप का जो क्वेश्चन है ना, आपको हेल्प करेगा क्वेरी को ऑप्टिमाइज करने के लिए, आपको अपना क्वेरी SQL क्वेरी बिल्ड करने के लिए, वो स्किल को बिल्ड करने के लिए आपको हेल्प करेगा। Apart from this, during the interview sometime क्या होता है कि आपको इंटरव्यूअर डायरेक्टली आपको कुछ टेबल दे देंगे एंड टेबल के साथ आपको बोलेंगे कि ठीक है आप यहाँ पे Data Analysis करके बताओ मुझे यूजिंग SQL. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको हेल्प करेगा, ये project आपको उस समय हेल्प करेगा जब आप ड्यूरिंग द इंटरव्यू बैठे हो। ठीक है, तो चलो क्वेरी लिखते हैं आप। सबसे पहले हम लोग, क्या था हमारे पास question, what is the number of jobs available in each location. ठीक है, सो उसके लिए हम लोग क्वेरी लिखते हैं, सिलेक्ट क्या है, कंपनी लोकेशन, कंपनी लोकेशन हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा। सो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, कंपनी लोकेशन यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। So company location, select company location and उसके बाद क्या करना है, टोटल फाइंड आउट करना है, right. What is the number of jobs available. So उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, काउंट फंक्शन का मैं यूज करने वाला हूँ। So count star all find out करना है मुझे as number of jobs as a alias मैं इसको सेट कर देता हूँ। एंड उसके बाद फ्रॉम, फ्रॉम जॉब्स टेबल से हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं। एंड इसको क्या करने वाला हूँ मैं, इसको मैं ग्रुप बाय करने वाला हूँ। सो कॉपी करता हूँ इस चीज़ को, group by, group by and क्या करते हैं हम लोग, अपने कंपनी लोकेशन को ग्रुप बाय में सेट कर देते हैं। सिलेक्ट करता हूँ इस चीज़ को, रन करते हैं। जैसे ही हम लोग रन करेंगे, यहाँ पे देखो यूएस लोकेशन में कितने जॉब्स अवेलेबल है, 2655, सी ए लोकेशन में 63, डी लोकेशन में 34, जी बी लोकेशन में 142, एन जी लोकेशन में 4, इसी तरह ये मल्टीपल लोकेशन है हमारे पास। ठीक है, मल्टीपल लोकेशन है बेस्ड अपॉन अपना डेटा, जो भी हमारे पास डेटा है उस, उस बेसिस पे हमारे पास कंपनी के लोकेशन के बेसिस पे हमारे पास नंबर ऑफ जॉब्स आ चुका है यहाँ पे। ठीक है, यही चीज़ हमें फाइंड आउट करना था। क्या था हमारे पास question, what is the number of jobs available in each location. So क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग सिंपल काउंट फंक्शन का यूज करके लोकेशन को, कंपनी का जो लोकेशन है उसको ग्रुप बाय कर देंगे। चलो चेक करते हैं अपना सॉल्यूशन अपने स्लाइड में। सो क्या है solution, select company location, count क्या कर रहे हैं हम लोग, कंपनी लोकेशन को as number of jobs from where, from jobs, group by क्या कर रहे हैं हम लोग, कंपनी लोकेशन को ग्रुप बाय कर दे रहे हैं एंड काउंट कर रहे हैं कितने जॉब्स अवेलेबल है, ठीक है। तो ये हमारे पास बिगिनर क्वेश्चन का सेवन नंबर क्वेश्चन था। चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग एट क्वेश्चन की तरफ। क्या है हमारे पास question, what are the top three job titles that have the most job available in the data set. Top three job titles हमें फाइंड आउट करना है जिसमें सबसे ज्यादा जॉब्स अवेलेबल हो, राइट। तो चलो उसके लिए आप SQL का क्वेरी लिखना स्टार्ट करते हैं। सो क्या करता हूं मैं, सिलेक्ट, सिलेक्ट क्या करना है हमें, जॉब टाइटल फाइंड आउट करना है। So job titles, top three job title find out करना है, राइट, जिसमें सबसे ज्यादा जॉब्स अवेलेबल हो। सो सिलेक्ट जॉब टाइटल्स। अब मैं क्या करने वाला हूँ, काउंट फंक्शन का यूज करने वाला हूँ। क्यों, सारे चीज को जितने जॉब्स अवेलेबल है उसको काउंट करने के लिए। So as number of jobs, number of jobs कहाँ से आ रहा है हमारे पास ये डेटा, ये आ रहा है हमारे पास जॉब्स टेबल से। एंड उसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, ग्रुप बाय करने वाला हूं मैं अपना जॉब टाइटल को। So group by, group by job title and order by करने वाला हूं किसको, ऑर्डर बाय मैं करने वाला हूं अपने नंबर ऑफ जॉब्स को, number of jobs, number of jobs and descending order में क्या करने वाला हूं, लिमिट सेट करूंगा कितना, थ्री, लिमिट सेट करूंगा थ्री। यहाँ पे क्यों आ रहा, आ रहा है हमारे पास wrong, so from jobs, okay, so यहाँ पे हमारे पास क्या है, स्पेलिंग मिसमैच है। सो इसको मैं क्या करता हूँ, ग्रुप, ग्रुप बाय क्या है हमारे पास, जॉब टाइटल। अब आ गया हमारे पास सही। सो सिलेक्ट करता हूँ मैं इस चीज़ को, रन करता हूँ फिर से। ओके, सो यहाँ पे हमारे पास फिर से एक एरर आ रहा है। क्या एरर आ रहा है, जॉब टाइटल एंड हम लोग कर रहे हैं नंबर ऑफ जॉब्स को काउंट, राइट। सो अब सिलेक्ट करता हूँ मैं इस चीज़ को, रन करता हूँ। ओके, सो हमारे पास एक एरर आ रहा है। क्या एरर आ रहा है, हम यहाँ पे हमारे पास नंबर ऑफ जॉब्स हम लोग सेट किए हैं, right. So count as number of jobs from jobs, group by कर रहे हैं किसको, जॉब टाइटल को हम लोग ग्रुप बाय कर रहे हैं and order by, order by limit. Okay, so spelling mismatch है हमारे पास यहाँ पे। सिलेक्ट करता हूँ इस चीज़ को, मैं रन करता हूँ फिर से। अभी देखो हमारे पास आ चुका है टॉप थ्री क्या जॉब टाइटल्स जो कि सबसे ज़्यादा जॉब्स अवेलेबल है। डेटा इंजीनियर के लिए कितने जॉब्स अवेलेबल है, वन थाउजेंड फोर्टी, डेटा साइंटिस्ट के लिए एट हंड्रेड फोर्टी, data analyst के लिए सिक्स हंड्रेड ट्वेल्व। तो यही क्वेश्चन था हमारे पास, राइट। क्या था question, what are the top three job titles that have the most job available in our data set. So first क्या था हमारे पास, फर्स्ट था data scientist, data engineer, then data scientist and then data analyst. Check कर लेते हैं अब अपना सॉल्यूशन अपने सेम स्लाइड में। सो क्या है हमारे पास solution, select job titles count Star as number of jobs, हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, काउंट कर रहे हैं नंबर ऑफ जॉब्स को, from where, from our jobs table, group by कर रहे हैं जॉब टाइटल को एंड ऑर्डर बाय कर रहे हैं नंबर ऑफ जॉब्स को एंड लिमिट सेट कर रहे हैं कितने को, टॉप थ्री को, क्योंकि हमें टॉप थ्री ही चाहिए। ठीक है, तो ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट। अब इसी तरह बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर नाइन पे। क्या है हमारे पास question number nine, what is the average salary for data engineer in Boston region. ठीक है, बोस्टन रीजन में, बोस्टन लोकेशन में हमें फाइंड आउट करना है एवरेज सैलरी क्या है, किसका, डेटा इंजीनियर का। सो एवरेज सैलरी के लिए हमारे पास फंक्शन होता है average. So select average salary, और इसको मैं क्या करता हूँ, एक एलियाज में सेट कर देंगे हम लोग। ठीक है, so as average salary from, from कहाँ से आ रहा है हमारे पास ये डेटा, ये डेटा आ रहा है हमारे पास जॉब्स टेबल से। उसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, वेयर कंडीशन में यूज करूंगा। सो वेयर क्या है हमारे पास कंडीशन, जॉब टाइटल जो होना चाहिए, जॉब टाइटल क्या होना चाहिए, जॉब टाइटल होना चाहिए data engineer. So data engineer, data engineer and जो सेकेंड कंडीशन होना चाहिए क्या, लोकेशन क्या होना चाहिए एंड कंपनी लोकेशन क्या होना चाहिए। सो कंपनी लोकेशन जो है बोस्टन होना चाहिए, right. So company location equal to क्या होना चाहिए हमारे पास, बोस्टन होना चाहिए। सो बोस्टन सिलेक्ट करता हूँ, कंप्लीट क्वेरी को रन करते हैं। अभी देखो हमारे पास क्या है एवरेज सैलरी, एवरेज सैलरी जो है हमारे पास यहाँ पे क्या आ रहा है, नल आ रहा है। क्यों नल आ रहा है, क्योंकि हो सकता है कि बोस्टन जो है वो लोकेशन अवेलेबल ही नहीं हो या फिर कुछ अदर लोकेशन अवेलेबल हो। सो अभी मैं क्या करता हूँ, इस लोकेशन को चेंज कर देता हूँ, इस लोकेशन को चेंज करता हूँ, लेट्स से यूएस चेंज करता हूँ। ठीक है, चेक करते हैं कि यूएस लोकेशन में कितना जो है जॉब्स अवेलेबल है। ठीक है, एवरेज सैलरी क्या है उसका। सो एवरेज सैलरी है यूएस रीजन में कितना, one lakh fifty two thousand seven hundred ninety three. So हो सकता है, चांसेस है कि बोस्टन रीजन में जॉब्स अवेलेबल ही नहीं हो या फिर बोस्टन रीजन हमारे पास जो डेटा है उसमें हो ही नहीं। ठीक है, तो चलो ये था हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर। क्या था question, what is the average salary for data engineers in Boston region. ठीक है, क्या है इसका क्वेरी देख लेते हैं। Select average salary, average salary find out करना है, as average salary alias set कर रहे हैं, फ्रॉम कहाँ से, जॉब्स डेटा सेट से, जॉब्स टेबल से, वेयर जॉब टाइटल क्या है, डेटा इंजीनियर, एंड लोकेशन क्या होना चाहिए उसका, बोस्टन लोकेशन होना चाहिए। ठीक है, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और बिगनर SQL क्वेरी का लास्ट क्वेश्चन की तरफ। सो क्या है हमारे पास last question, what are the top five cities with the highest average salary. हमें फाइंड आउट करना है what are the top five cities with the highest average salary. Top five highest average salary देने वाला सिटी फाइंड आउट करना है हमें। सो उसके लिए क्या करता हूं मैं, फिर से ओपन करता हूं अपना my SQL workbench and query लिखना स्टार्ट करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। सो क्या करेंगे उसके लिए, सबसे पहले हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए कंपनी का लोकेशन। ठीक है, क्योंकि हमें क्या करना है, टॉप फाइव सिटी फाइंड आउट करना है। सो कंपनी का लोकेशन चाहिए। सो क्वेरी लिखते हैं हम लोग सिलेक्ट कंपनी लोकेशन एंड क्या करना है, एवरेज सैलरी फाइंड आउट करना है। सो उसके लिए एवरेज फंक्शन मैं यूज करता हूँ। सो एवरेज सैलरी कहाँ से आ रहा है ये डेटा? सो हमारे पास ये जो डेटा आ रहा है जॉब्स जॉब्स टेबल से आ रहा है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, इसको मैं करने वाला हूँ अपने कंपनी लोकेशन को मैं ग्रुप बाय करने वाला हूँ एंड ऑर्डर बाय कर देंगे किसको, इसको मैं क्या करता हूँ एक एलियाज में सेट कर देता हूँ। So as average salary and इसको क्या करेंगे, ऑर्डर बाय कर देंगे। So from jobs group by company location and order by क्या करेंगे हम लोग, ऑर्डर बाय मैं कर देता हूं एवरेज सैलरी को, ऑर्डर बाय एवरेज सैलरी को मैं कर देता हूं, ठीक है। अब क्या करता हूं, यहाँ पे हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें फाइंड आउट करना है टॉप फाइव सिटी। सो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोगों को लिमिट सेट करना पड़ेगा। So order by average salary and descending order में मैं क्या करता हूँ, लिमिट सेट करता हूँ। सो लिमिट कितना होना चाहिए, फाइव होना चाहिए। सेलेक्ट करता हूँ कंप्लीट क्वेरी को एंड रन करते हैं। सो हमारे पास जो आउटपुट आ रहा है क्या क्या आ रहा है, company location and average. Same चीज हमें फाइंड आउट करना था, क्या था, what are the top five cities with the highest average salary. So कौन कौन सा सिटी है हमारे पास, C L, H U, J P, I D and I N. तो ये वैसे ही टॉप फाइव सिटी है जो कि हाईएस्ट सैलरी जो है इस टॉप फाइव सिटी में दिया जाता है, ठीक है। तो ये था हमारे पास कंप्लीट बिगनर क्वेश्चन। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे Intermediate क्वेश्चन से। स्टार्ट करते हैं अब हम लोग Intermediate क्वेश्चन। इस Intermediate क्वेश्चन में हम लोग क्या करेंगे, सेवन टू एट जो क्वेश्चन होगा मैं सोल्व करूंगा एंड इन बिटवीन वन और टू क्वेश्चन आपको दूंगा एज ए असाइनमेंट्स, ठीक है। सो चलो स्टार्ट करते हैं अपने Intermediate का फर्स्ट क्वेश्चन। क्या है हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन Intermediate में, what is the average salary for each job titles and what is the total number of jobs available for each title. यहाँ पे हमारे पास कितने दो क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the average salary for each job title. Second question है what is the total number of jobs available for each job title. दो क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है। तो चलो वन बाय वन सोल्व करते हैं। फर्स्ट सोल्व करते हैं what is the average salary for each job title, ठीक है। सो उसके लिए अब हम क्या करते हैं, क्वेरी लिखता हूं मैं। सो ओपन करता हूं अपना माईएसक्यूएल वर्कबेंच, क्वेरी लिखना स्टार्ट करते हैं। सो सेलेक्ट, क्या सेलेक्ट करना है हमें, जॉब टाइटल, राइट। क्यों जॉब टाइटल, क्योंकि हमें फाइंड आउट करना है एवरेज सैलरी किसका, ईच जॉब टाइटल का। सो उसके लिए सेलेक्ट करता हूं मैं यहाँ पे job title. So select job titles, क्या फाइंड आउट करना है, एवरेज सैलरी फाइंड आउट करना है। So average, average सैलरी, एवरेज सैलरी, और इसको एज ए एलियास सेट कर देता हूं मैं। सो एवरेज सैलरी कहां से आ रहा है हमारे पास ये डेटा, ये जो डेटा आ रहा है हमारे पास कहां से आ रहा है, जॉब्स टेबल से आ रहा है। सो फ्रॉम जॉब्स। अब यहाँ पे सेकेंड क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो, what is the average salary for each job title. तो एवरेज सैलरी हम लोगों ने निकाल लिया। अब क्या है, what is the total number of jobs available. So हमें क्या करना पड़ेगा, टोटल नंबर ऑफ जॉब्स के लिए काउंट फंक्शन का यूज करना पड़ेगा, right, for each job title. Each job title के लिए हमें फाइंड आउट करना है कि कितने जॉब्स अवेलेबल है। सो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सेम इसको क्या करता हूँ मैं काउंट फंक्शन यहाँ पे यूज कर देता हूँ। सो काउंट, काउंट टोटल का काउंट, काउंट करना है, सो उसके लिए हम लोग स्टार यूज कर रहे हैं और इसको कर देता हूँ as number of, as number of jobs, कहाँ से, फ्रॉम जॉब्स टेबल से। एंड उसके बाद मैं इसको क्या कर देता हूँ, ग्रुप बाय कर लेते हैं। सो ग्रुप बाय किसको, अपने जॉब टाइटल को, जॉब टाइटल को हम लोग ग्रुप बाय कर लेते हैं। सो सिलेक्ट करता हूँ मैं कंप्लीट क्वेरी को, रन करता हूँ। यहाँ पे देखो हमारे पास आउटपुट आ गया। क्या क्या आउटपुट है, फर्स्ट जॉब टाइटल्स है, सेकेंड एवरेज सैलरी है एंड नंबर ऑफ जॉब्स है। यही हमारे पास क्वेश्चन था, right. What is the average salary for each job title and what is the total number of jobs available. So first average salary find out करना था ईच जॉब टाइटल के लिए, एंड सेकेंड कितने जॉब्स अवेलेबल है ईच जॉब टाइटल के लिए, वो चीज़ें फाइंड आउट करना था। सेम हमारे पास आउटपुट आ रहा है, जॉब टाइटल्स, एवरेज सैलरी क्या है उसका एंड कितने नंबर ऑफ जॉब्स अभी मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है। तो ये था हमारे पास SQL का क्वेरी। देखते हैं इसका आंसर क्या है हमारे पास आंसर। सो आंसर है इसका select job title, average salary as average salary, alias set कर रहे हैं, काउंट कर रहे हैं क्यों, नंबर ऑफ जॉब्स, क्योंकि हमें number of jobs find out करना है ईच जॉब टाइटल के लिए। From jobs and group by कर दे रहे हैं किसको, जॉब टाइटल्स को, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर आ गया किस क्वेरी का, what is the average salary for each employee and what is the total number of jobs available for each title. दो क्वेश्चन है, सो मेक श्योर कि आपको यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा, क्वेश्चन को अच्छे से रीड करना पड़ेगा सो that कि आप क्वेरी अच्छे से लिख सको SQL का, ठीक है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या है हमारे पास next question, what are the top five job titles with the highest total salary. क्या है, top five job titles with the highest total salary. And again दूसरा क्वेश्चन है इसी सेम क्वेश्चन में, and what is the total number of job available for each job title. सबसे पहले हमें क्या फाइंड आउट करना है, सबसे पहले फाइंड आउट करना है हमें top five job titles with, with the highest total salary. And उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है टोटल नंबर ऑफ जॉब्स कितना अवेलेबल है, वो चीजें फाइंड आउट करना था। पिछले में क्या था क्वेश्चन में, एवरेज सैलरी फाइंड आउट करना था, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे टोटल सैलरी फाइंड आउट करना है and top five job titles का फाइंड आउट करना है। तो चलो उसके लिए SQL का क्वेरी लिखते हैं अब हम लोग। सो ओपन करता हूँ मैं वर्क बेंच, लिखते हैं सिलेक्ट, क्या करना है हमें, सम करना है किसका, सैलरी का, बट उससे पहले हमें क्या चाहिए, जॉब टाइटल्स भी चाहिए। So select job titles sum of क्या चाहिए, सैलरी, सम ऑफ सैलरी, और इसको मैं कर देता हूं as total salary, as total salary from कहां से आ रहा है ये हमारे पास, ये आ रहा है जॉब्स टेबल से। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था हमारे पास यहाँ पे, and what is the total number of jobs available, total number of jobs क्या अवेलेबल है वो भी चीज़ हमें फाइंड आउट करना है। सो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें काउंट फंक्शन का यूज करना पड़ेगा। सो यहाँ पे मैं काउंट फंक्शन का यूज करता हूँ, count star of total find out करना, और इसको एज ए एलियाज मैं सेट कर देता हूँ as number of jobs from where, from our jobs table. And उसके बाद मैं ग्रुप बाय करके सबसे पहले ग्रुप बाय करूंगा किसको, जॉब टाइटल को, एंड उसके बाद नंबर ऑफ जॉब्स को क्या कर दूंगा, सबसे पहले इसको करता हूँ ग्रुप बाय, सो कॉपी करता हूँ इस चीज़ को, group by, group by job title, group by job title and total salary को मैं क्या कर देता हूँ, ऑर्डर बाय में कर देता हूँ। So order by total salary and descending order में क्या करता हूँ, लिमिट सेट कर देता हूँ कितना, फाइव। यही चीज़ हमें फाइंड आउट करना था, right. So top five job title find out करना था, टॉप फाइव। सो उसके लिए हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे लिमिट सेट कर देना है। सो सिलेक्ट करता हूँ मैं इसको एंड रन करता हूँ। अब अभी देखो हमारे पास क्या है, टॉप फाइव आ चुका है आउटपुट। जॉब टाइटल के हिसाब से क्या है, टोटल सैलरी क्या है एंड नंबर ऑफ जॉब्स कितने अवेलेबल है मार्केट में। पिछले में हम लोगों ने क्या किया था, पिछले क्वेरी में, पिछले क्वेरी में हम लोगों ने देखा था जॉब टाइटल क्या है एंड एवरेज सैलरी क्या है। इसमें हम लोग क्या फाइंड आउट कर रहे हैं, इसमें हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं total salary. So total salary आ चुका है, जॉब टाइटल आ चुका है एंड कितने नंबर ऑफ जॉब्स अभी अवेलेबल है मार्केट में, वो चीज़ हम लोगों ने यहाँ पे फाइंड आउट कर लिया है, राइट। इसी तरह सबसे पहले मैं सॉल्यूशन दिखाता हूँ आपको सेम स्लाइड में। सो क्या है solution, select job titles sum of salary, sum find out कर रहे हैं और इसको as a alias total salary में स्टोर कर रहे हैं, काउंट कर रहे हैं नंबर ऑफ जॉब्स कितने अवेलेबल है, ग्रुप बाय में जॉब टाइटल को कन्वर्ट कर रहे हैं एंड ऑर्डर बाय करके हम लोग क्या कर रहे हैं, टोटल सैलरी चेक कर रहे हैं एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में टॉप फाइव लिमिट सेट कर रहे हैं, सो that कि टॉप फाइव जो भी जॉब टाइटल अवेलेबल है एंड जो भी जॉब्स अवेलेबल है मार्केट में वो चीज़ हमें आ जाए, ठीक है। सो ये था हमारे पास सॉल्यूशन। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या है हमारे पास next question, what are the top five location with the highest total salary. अब देखो क्वेश्चन में थोड़ा थोड़ा चेंजेज आ रहा है हमारे पास, ठीक है। पहले क्या था, एवरेज सैलरी फाइंड आउट करना था। सेकेंड में क्या था हमारे पास, हाईएस्ट सैलरी फाइंड आउट करना था। अब क्या है, top five location with highest salary and what is the total number of jobs available. So हमें टॉप फाइव लोकेशन के बेसिस पे फाइंड आउट करना है एंड कितने जॉब्स अवेलेबल है वो भी चीज़ें हमें चेक करना है। सो मैं क्या करता हूँ, सेम सेम क्वेरी हमें लिखना पड़ेगा। सो सिलेक्ट, सबसे पहले हम लोग किसको सिलेक्ट करेंगे, जॉब टाइटल मुझे चाहिए। So select job title and job title नहीं चाहिए यहाँ पे, हमें क्या बोल रहा है, लोकेशन बोल रहा है। सो लोकेशन के लिए क्या है हमारे पास, यहाँ पे हमारे पास company location. So Select company location, sum किसका चाहिए हमें, सम चाहिए सैलरी का, so sum salary as total salary, इसको मैं एज एलियाज स्टोर कर लेता हूँ, so as total salary and उसके बाद काउंट कर ले रहे हैं, so count of total count करना है किसके लिए, हमें number of jobs find out करने के लिए, so as number of jobs from, from where, from our jobs table and same हम लोग क्या करेंगे, इसको कंपनी लोकेशन को ग्रुप बाय कर देता हूं मैं, group by company location and total salary को कर देता हूं मैं order by, so order by total salary and descending order में क्या कर देते हैं, जैसे कि हमें टॉप फाइव फाइंड आउट करना था टॉप फाइव लोकेशन के बेसिस पे, सो डिसेंडिंग ऑर्डर में सेम चीज को मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ इसको एंड रन करता हूँ कंप्लीट क्वेरी को। सो अभी देखो हमारे पास आउटपुट आ चुका है, क्या है, यूएस लोकेशन में सबसे ज़्यादा maximum salary, maximum sum of salary कितना मिलता है एंड कितने जॉब्स अवेलेबल है, वो चीज़ें हमारे पास आ चुका है यहाँ पे, ठीक है। यही क्वेश्चन था हमारे पास, what are the top five location with the highest total salary, highest total salary and what is the total number of jobs available in each location. So each location में कितने जॉब्स अवेलेबल है, हाईएस्ट सैलरी क्या है, तो वो सारी चीज़ें हमारे पास आ चुका है। अब देख लेते हैं अपना आंसर सेम स्लाइड में क्या है हमारे पास answer, select company location sum of salary as total salary as alias set कर रहे हैं, काउंट कर रहे हैं नंबर ऑफ जॉब्स एंड उसके बाद हम लोग ग्रुप बाय कंपनी लोकेशन को कन्वर्ट कर रहे हैं एंड ऑर्डर बाय में हम लोग सेट कर रहे हैं क्या, टोटल सैलरी को एंड डिसेंडिंग करके टॉप फाइव प्रिंट कर रहे हैं, ठीक है। यही चाहिए था हमें। नेक्स्ट बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेरी की तरफ। क्या है हमारे पास next question, what is the average salary for each job title in each location and what is the total number of jobs available for each job title in each location. यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमारे पास मल्टीपल क्वेश्चन है। जैसे कि आप देखो, फिर से मैं क्वेश्चन रीड करता हूँ, what is the average salary for each job title in each location. हमें फाइंड आउट करना है average salary for each job title and each location में, and what is the total number of jobs available for each job title. यहाँ पे मल्टीपल क्वेश्चन है, ठीक है, तो आपको उसी तरीका से सोचना है जिस तरीका से हमारे पास क्वेश्चन अवेलेबल है and one by one, one by one हमें क्वेश्चन को सोल्व करना पड़ेगा। सो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग एवरेज निकालेंगे, उसके बाद लोकेशन काउंट करेंगे एंड फिर जॉब काउंट करेंगे कितने जॉब्स अवेलेबल है। सो चलो SQL का क्वेरी लिखता हूँ उसके लिए। सो हमें इसके लिए दोनों चीज़ चाहिए, टाइटल भी चाहिए, जॉब टाइटल एंड कंपनी का लोकेशन भी। So select, select job title, job title, job title and company location भी हमें चाहिए। सो कंपनी लोकेशन एंड उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, एवरेज हमें फाइंड आउट करना है, क्या एवरेज सैलरी फाइंड आउट करना है। सो एवरेज सैलरी और इसको एज ए एलियास सेट कर देते हैं। So average salary from, from where, jobs and हमें क्या करना है, काउंट करना है क्या, जॉब्स। सो उसके लिए हम लोग यहाँ पे डिफाइन करते हैं काउंट ऑफ क्या, कंप्लीट जॉब्स फाइंड आउट करना है, as as number of jobs. So number of jobs from where, from our jobs table. And उसके बाद मैं आप क्या करता हूँ, यहाँ पे ग्रुप बाय कर देता हूँ। सो ग्रुप बाय, ग्रुप बाय क्या, अपना company location and job title. So दोनों को वन बाय वन मैं कर देता हूँ। So job title and company location, company location select करता हूँ, कंप्लीट क्वेरी को रन करते हैं। अभी देखो, ओके, सो हमारे पास यहाँ पे सिंटेक्स एरर आ रहा है। क्या एरर आ रहा है देख लेते हैं थोड़ा सा। Select job titles, company location, average as average salary हम लोग डिफाइन कर रहे हैं यहाँ पे। एंड उसके बाद हम लोग काउंट कर रहे हैं किसको, नंबर ऑफ जॉब्स को, ठीक है। And from job title, okay, so from jobs, from jobs group by कर रहे हैं किसको, जॉब टाइटल को एंड कंपनी लोकेशन को। सो हमारे पास ये क्वेरी ठीक है, देख लेते हैं क्यों एरर आ रहा है। ओके, सो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो स्पेलिंग मिसमैच है ग्रुप का। सो इसको मैं क्या करता हूँ, G R O U P group by कर रहे हैं हम लोग। सो सिलेक्ट करता हूँ मैं फिर से इसको, रन करते हैं। सो अभी देखो हमारे पास आउटपुट आ चुका है। क्या था हमारे पास क्वेश्चन, फिर से मैं रीड करता हूँ, बड़ा क्वेश्चन है, समझो इसको, ठीक है। What is the average salary for each job title, average salary find out करना है एवरी जॉब टाइटल के लिए in each location, and what is the total number of jobs available for each location. तीन चीज हमें फाइंड आउट करना है, एवरेज सैलरी टाइटल के हिसाब से, जॉब टाइटल के हिसाब से, लोकेशन एंड कितने जॉब्स अवेलेबल है। सो क्या है हमारे पास, job title, company location, average salary क्या है एंड उसका कितना जॉब्स अवेलेबल है इस पार्टिकुलर जॉब टाइटल में, कौन से लोकेशन में। सो एमएल इंजीनियर यूएस में कितने जॉब्स अवेलेबल है, 28। डेटा साइंटिस्ट सीए लोकेशन में कितने, 21। इसी तरह हमारे पास एवरेज सैलरी कैलकुलेट हो चुका है। सॉल्यूशन चेक कर लेते हैं अपने सेम स्लाइड में। सो क्या है हमारे पास solution, select job titles, company location, average कर रहे हैं किसको, सैलरी को, काउंट कर रहे हैं किसको, नंबर ऑफ जॉब्स को, एंड ग्रुप बाय में कन्वर्ट कर रहे हैं किस चीज को हम लोग यहाँ पे जॉब टाइटल्स को एंड कंपनी लोकेशन को, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 15 नंबर क्वेश्चन। ये क्वेश्चन मैं क्या करता हूँ, आपको एज ए असाइनमेंट देता हूँ। मेक श्योर कि आप एज ए असाइनमेंट इसको कंप्लीट करो, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताओ, ठीक है। मैं अभी आपको सॉल्यूशन बता दूंगा बट आपको एक्सप्लेन नहीं करूंगा सॉल्यूशन, ठीक है। सॉल्यूशन आपको खुद से सोचना है एंड देन कमेंट सेक्शन में आंसर बताना है मुझे। चलो क्वेश्चन समझते हैं क्या है हमारे पास answer. What is the average salary for each job title in each location. Average salary find out करना है किस चीज का, जॉब टाइटल का, ईच लोकेशन में, एवरी लोकेशन में फाइंड आउट करना है average salary. And what is the percentage of jobs for each job title in each location. हमें परसेंटेज भी निकालना है किस चीज का, जॉब टाइटल का ईच लोकेशन में कि कितना परसेंट जॉब अवेलेबल है। सो परसेंटेज निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं 100 से एंड देन डिवाइड कर देते हैं, राइट। सो ये हिंट रहा आपको, आपको इसका आंसर बता बना के कमेंट सेक्शन में बताना है मुझे, ठीक है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो सॉल्यूशन मैं आपको कंप्लीट नहीं बताऊंगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्या है हमारे पास next question? What are the top 5 job titles with the highest average salary? Top 5 job titles with the highest job salary and what is the total number of jobs available for each job title? हमें फाइंड आउट करना है सबसे पहले क्या, top 5 job titles with the highest average salary, average हमें निकालना है, and what is the total number of jobs available, jobs कितने अवेलेबल हैं एवरी जॉब टाइटल के लिए, तो वो चीज़ हमें फाइंड आउट करना है। तो चलो उसके लिए SQL का क्वेरी लिखते हैं। ओपन करता हूँ मैं, क्लोज करता हूँ इस चीज़ को, ठीक है। सो सबसे पहले हमें क्या निकालना है, एवरेज निकालना है जॉब टाइटल का। सो सिलेक्ट, इसको मैं क्या करता हूँ, जॉब टाइटल को कॉपी करता हूँ यहाँ से। सो कॉमा एवरेज क्या निकालना है हमें, salary. So average salary, average salary, और इसको एज ए एलियाज मैं सेट कर देता हूँ। So as alias average salary, and उसके बाद ये कहाँ से आ रहा है हमारे पास, ये जो आ रहा है फ्रॉम, फ्रॉम जॉब्स टेबल से आ रहा है। और हमें क्या करना है, हमें काउंट भी करना है, राइट, हमें काउंट भी करना है यहाँ पे top 5 job titles with the highest average salary and what is the total number of jobs available, count करना है। सो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, काउंट फंक्शन का मैं यहाँ पे यूज करता हूँ। So count, count star all count करने के लिए एज नंबर ऑफ क्या करता हूँ, number of jobs, number of jobs and group by कर देता हूँ। अब यहाँ पे मैं किस चीज़ को ग्रुप बाय कर देता हूँ, जॉब टाइटल को, एंड उसके बाद ऑर्डर बाय हम लोग यूज करेंगे। So group by, group by job titles and order by average salary. So order by average salary and descending order में क्या कर देता हूं मैं, लिमिट सेट कर देता हूं। कितना था हमारे पास, हमें फाइंड आउट करना था top 5 job titles, right. So limit 5 set कर देता हूं, सिलेक्ट करता हूं कंप्लीट क्वेरी को, यहाँ पे रन करता हूं फिर से। अभी देखो हमारे पास क्या आउटपुट आ चुका है, टॉप 5 टाइटल के हिसाब से नंबर ऑफ जॉब्स कितने अवेलेबल है एंड उसके एवरेज सैलरी कितना है, वो चीज़ हमारे पास यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। Job titles, average salary, number of jobs, same हमें क्वेश्चन था, right. What are the top 5 job titles, top 5 job titles क्या है, उसका हाईएस्ट एवरेज सैलरी क्या है and what is the total number of jobs available for each job title, यही चीज़ हमें फाइंड आउट करना था, राइट। चेक करते हैं इसका सॉल्यूशन, क्या सॉल्यूशन अवेलेबल है हमारे स्लाइड में, मैच कर रहा है या फिर नहीं मैच कर रहा है। सो बढ़ते हैं, select job title, average salary, as average salary alias select कर रहे हैं, number of jobs find out कर रहे हैं किससे, काउंट फंक्शन का यूज करके, एंड उसके बाद ग्रुप बाय कर रहे हैं जॉब टाइटल को, एवरेज ऑर्डर बाय कर रहे हैं एवरेज सैलरी को, एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में लिमिट लगा रहे हैं 5 का, क्योंकि हमें 5 जॉब टाइटल्स चाहिए था, ठीक है। सो ये हमारे पास आंसर आ चुका है इसका क्वेरी का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगेन, अगेन मैं क्या कर रहा हूँ, जैसे कि मैंने बताया था आपको, इस कंप्लीट Intermediate सीरीज में मैं आपको 2 टू 3 असाइनमेंट देने वाला हूँ। तो एक और असाइनमेंट मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूँ, ठीक है। सो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं, और इसको मैं बना देता हूँ, एक और दूसरा असाइनमेंट दूंगा आपको। What is the average salary for each job title and what is the percentage of jobs for each job title. जैसे कि पिछला असाइनमेंट मैंने आपको दिया था परसेंटेज का, इसीलिए मैं क्या करता हूँ इसको यहाँ पे बना देता हूँ सो that कि आपको थोड़ा सा हिंट एंड हेल्प में भी मिल जाए। ठीक है, क्वेश्चन समझते हैं फिर से। What is the average salary for each job title, average salary each job title के लिए क्या है, एवरेज सैलरी क्या है, and what is the percentage of jobs available for each job title in the data set. ठीक है, परसेंटेज ऑफ जॉब्स क्या अवेलेबल है वो चीज़ हमें फाइंड आउट करना है। तो चलो ओपन करता हूँ मैं इस चीज़ को, फिर से SQL का क्वेरी लिखना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, परसेंटेज फाइंड आउट करने के लिए क्या मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से, एंड उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। तो चलो क्वेरी लिखते हैं, सिलेक्ट क्या क्या है, हमें जॉब टाइटल चाहिए एंड एवरेज क्या चाहिए, सैलरी चाहिए। सो इस चीज़ को मैं कॉपी कर लेता हूँ कंप्लीट, इसको यहाँ पे मैं कॉपी कर लेता हूँ। ठीक है, सो यहाँ पे हमारे पास एवरेज सैलरी कैलकुलेट कर रहे हैं और ये डेटा कहाँ से आ रहा है हमारे पास, डेटा जो आ रहा है फ्रॉम जॉब्स टेबल से आ रहा है, फ्रॉम जॉब्स टेबल से आ रहा है। अब हमें क्या करना है, हमें कुछ और भी फाइंड आउट करना है। हमें यहाँ पे क्या बोल रहा है, परसेंटेज फाइंड आउट करना है। जब हमें काउंट करना होता था तो हम लोग क्या करते थे, काउंट फंक्शन का यूज करते थे। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें फाइंड आउट करना है परसेंटेज। सो इसको मैं कॉपी करता हूँ काउंट करने के लिए एंड परसेंटेज करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करना पड़ता है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा एंड उसके बाद हमें डिवाइड भी करना पड़ता है, राइट। सो अब हम लोग क्या करते हैं, इसको डिवाइड करते हैं किससे, select of, select count of total, total number of jobs, so from, from jobs and उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको हम as a alias, as a alias मैं क्या करता हूँ, इसको सेट कर देता हूँ। सो एज जॉब क्या परसेंटेज, जॉब परसेंटेज, इसको जो है हमारे पास लाना पड़ेगा, इसको ब्रैकेट के अंदर, इस चीज़ को हमें ब्रैकेट के अंदर लाना पड़ेगा। ठीक है, एंड उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ग्रुप बाय कर देंगे, ग्रुप बाय, ग्रुप बाय किस चीज़ को, जॉब टाइटल को। सो इसको मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ, रन करता हूँ, फिर से आपको क्वेरी समझाऊंगा मैं। सो ओके, सो हमारे पास एरर आ रहा है, क्या एरर आ रहा है चेक कर लेते हैं थोड़ा सा। इसको मैं फिर से रन कर लेता हूँ एक बार, देखता हूँ क्या एरर आ रहा है। ठीक है, सो यहाँ पे हमारे पास एरर आ रहा है, क्या एरर आ रहा है, select job title, average salary, count कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, काउंट कर रहे हैं यहाँ पे hundred divided by select count from jobs, percentage हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं एंड जॉब टाइटल डिफाइन कर रहे हैं। ठीक है, सो क्या यहाँ पे मिस्टेक हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हम लोग एक काउंट यूज कर रहे हैं, राइट, ब्रैकेट के अंदर, बट यहाँ पे ब्रैकेट अगर हम लोग यूज कर रहे हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे कॉमा देना पड़ेगा, राइट। सिलेक्ट करता हूँ मैं इस कंप्लीट क्वेरी को, रन करते हैं फिर से। अभी देखो हमारे पास आ चुका है, क्या आ चुका है, जॉब टाइटल आ चुका है, एवरेज सैलरी क्या है एंड परसेंटेज जॉब्स जो अवेलेबल है वो परसेंटेज में कितना है वो भी इंफॉर्मेशन हमारे पास आ चुका है। सेम क्वेरी हमें लिखना था, right, what is the average salary for each job title. So job title के हिसाब से हमारे पास एवरेज सैलरी आ चुका है, जॉब टाइटल के हिसाब से एवरेज सैलरी। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, and what is the percentage of jobs for each job title in the data set, कितना परसेंटेज में कितना जॉब अवेलेबल है वो भी चीज़ हम लोग फाइंड आउट कर चुके हैं, राइट। सेम क्वेरी हमें लिखना था, राइट। चलो मैच करते हैं इस सॉल्यूशन को अपने स्लाइड के सॉल्यूशन से। सो क्या है हमारे पास सॉल्यूशन स्लाइड में, फोर जॉब टाइटल्स, एवरेज निकाल रहे हैं, एलियास सेट कर रहे हैं एवरेज से, एंड जो काउंट हम लोग कर रहे थे नंबर ऑफ जॉब्स काउंट करने के लिए, उसको परसेंटेज निकालने के लिए क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं एंड डिवाइड कर दे रहे हैं किससे, काउंट से, एंड उसके बाद ग्रुप बाई अप्लाई कर रहे हैं कहाँ पे, अपने जॉब टाइटल्स पे। ठीक है, तो ये हमारे पास आंसर आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 पे। क्या है हमारे पास question number 18, what is the total number of jobs available for each years of experience. यहाँ पे देखो थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज है हमारे पास, थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज है हमारे पास। What is the total number of jobs available for each years of experience, based upon the years of experience हमें क्या फाइंड आउट करना है, total number of jobs available. And what is the average salary for each years of experience, average salary भी फाइंड आउट करना है किसका, ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस के बेसिस पे। ठीक है, थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज है यहाँ पे। चलो SQL का क्वेरी लिखना अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। ओपन करता हूँ मैं अपना माई SQL वर्कबेंच, लिखते हैं SQL का क्वेरी। सो हमें क्या करना है, सेलेक्ट। अब चेक कर लेते हैं एक्सपीरियंस के लिए हमें कौन सा कॉलम था। सो उसको लिए मैं आता हूँ ऊपर। ओके, सो यहाँ पे हमारे पास एक्सपीरियंस लेवल एक कॉलम है, सो इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। सो सेलेक्ट एक्सपीरियंस लेवल, हमें क्या करना है, काउंट करना पड़ेगा, काउंट फंक्शन का यूज करके कितना जॉब्स अवेलेबल है वो चीज़ फाइंड आउट करने के लिए। सो काउंट और कर लेता हूँ मैं as number of jobs, average भी निकालना है salary, so average salary, salary as average salary मैं एलियास सेट कर लेता हूँ। कहाँ से आ रहा है ये डेटा, सो ये डेटा जो आ रहा है हमारे पास जॉब्स टेबल से आ रहा है। एंड ग्रुप बाय कर देते हैं हम लोग, ग्रुप बाय किसको, एक्सपीरियंस लेवल को। बहुत ही सिंपल क्वेरी है इसका, बहुत ही सिंपल क्वेरी है इसका। क्वेश्चन फिर से समझते हैं। What is the total number of jobs available for each years of experience and what is the average salary for each years of experience. Average salary भी हमें फाइंड आउट करना है, राइट। सो सेम था हमारे पास, रन करते हैं इस क्वेरी को, सिलेक्ट करता हूँ मैं, रन करता हूँ। अभी देखो हमारे पास एक एरर आ रहा है। क्या एरर आ रहा है, यहाँ पे ग्रुप का जो स्पेलिंग है वो मिसमैच है, group G R O U P. ठीक है, फिर से मैं सेलेक्ट करता हूँ, कंप्लीट क्वेरी को रन करता हूँ। अभी देखो, सो फिर से एक एरर आ रहा है, लुक लाइक कि स्पेसेस। रन करते हैं इसको फिर से, अभी नहीं, फिर से हमारे पास आ रहा है, देख लेते हैं। Select experience level count, okay, so look like कि स्पेलिंग में मैं बहुत सारा मिस्टेक कर रहा हूँ आज। फिर से रन करते हैं, फिर से एक एरर आ रहा है। सो काउंट एज क्या कर रहा हूँ, number of jobs average, average सिलेक्ट करते हैं, फिर से रन करता हूँ। अभी देखो हमारे पास आ चुका है। क्या था हमारे पास क्वेश्चन, फिर से रीड कर लेते हैं थोड़ा सा क्वेश्चन को। What is the number of jobs available for each years of experience based upon the years of experience. So यहाँ पे एम आई क्या है हमारे पास, एम आई जो है मिड लेवल और Intermediate. एसी क्या है हमारे पास, एसी जो है सीनियर लेवल है और एक्सपर्ट। ई एन क्या है, एंट्री लेवल, और ई एक्स क्या है हमारे पास, एग्जीक्यूटिव लेवल, ठीक है। So based upon the years, based upon the experience, senior level, executive level, mid level और entry, entry level, based upon the years of experience number of jobs कितने अवेलेबल है, नंबर ऑफ जॉब्स कितने अवेलेबल है एंड उसका एवरेज सैलरी क्या है, वो चीज़ें हमें फाइंड आउट करना था। सेम चीज़ हम लोग यहाँ पे फाइंड आउट कर चुके हैं, राइट। चलो अब अपना सॉल्यूशन मैच करते हैं स्लाइड के सॉल्यूशन से। क्या है हमारे पास solution, select experience level, count as number of job, salary, average find out करना है एंड उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, ग्रुप बाय अप्लाई कर रहे हैं कहाँ पे, अपने एक्सपीरियंस लेवल कॉलम पे, ठीक है। तो ये हमारे पास सॉल्यूशन आ गया क्वेश्चन नंबर 18 का। थोड़ा सा क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन आपको घुमा फिरा के मिलेगा, ठीक है, एकदम एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं मिलेगा, थोड़ा थोड़ा आपको घुमा फिरा कर क्वेश्चन मिलेगा during the interview. So make sure कि आप ये सारे क्वेश्चन का जो है ना एक बार अच्छे से प्रैक्टिस कर लो। सेम जो सॉल्यूशन मैं अभी कर रहा हूँ ये डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, तो आप वहाँ से गिटहब पे चेक कर सकते हो कंप्लीट सॉल्यूशन। एंड फिर से आप क्या करोगे, वीडियो को देखो, समझो कैसे हम लोग क्वेरी लिख रहे हैं एंड सेम आप अपने सिस्टम में भी इंप्लीमेंट करो इस चीज़ को, ठीक है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 19। क्या है हमारे पास question number 19, what are the top 5 job titles with the highest average salary in each location. Top 5 job title find out करना है जिसका highest average salary each location में क्या है, वो चीज़ हमें फाइंड आउट करना है। सो चलो थोड़ा सा इसका भी क्वेरी लिख लेते हैं हम लोग। सो, सबसे पहले हमें क्या लिखना पड़ेगा यहाँ पे, सो इसको let me close, yes. So सबसे पहले हमें क्या फाइंड आउट करना है, job titles and company location, दो चीज़ हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा। So select job titles, so job titles and second जो कॉलम हमें सेलेक्ट करना है कौन सा, company location. So select job title, company location, average salary find out करना है। सो एवरेज सैलरी, और इसको मैं एज एलियास सेट कर लेता हूँ। सो एवरेज सैलरी ये कहाँ से आ रहा है हमारे पास, ये जो आ रहा है फ्रॉम जॉब्स टेबल से आ रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, वेयर कंडीशन लिखेंगे, बट वेयर कंडीशन लिखने से पहले फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। क्या है हमारे पास question, what are the top 5 job titles with the highest average salary in each location, ठीक है। सो अब हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, वेयर कंडीशन यूज करेंगे, where job title, job title, where job title, in operator का मैं यूज करने वाला हूँ, इन सेलेक्ट, क्या सेलेक्ट करेंगे, job title from, from jobs, group by करने वाले हैं हम लोग, ग्रुप बाय, ग्रुप बाय क्या करने वाले हैं, अपने जॉब टाइटल को, एंड ऑर्डर बाय करने वाले हैं हम लोग, ऑर्डर बाय किस चीज को, अपने एवरेज सैलरी को। सो एवरेज सैलरी, और इसको किस फॉर्मेट में करेंगे हम लोग, डिसेंडिंग ऑर्डर में। सो डिसेंडिंग एंड इसके बाद हम लोग ग्रुप बाय अप्लाई करने वाले हैं। कहाँ पे ग्रुप बाय अप्लाई करने वाले हैं, अपने जॉब टाइटल पे एंड कंपनी लोकेशन पे। देखो इस क्वेश्चन को आप डिफरेंट डिफरेंट वे से बना सकते हो। फर्स्ट वे जो यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ, क्या इन ऑपरेटर यूज कर रहा हूँ, आप दूसरे वे से भी इस क्वेश्चन को आप बना सकते हो, ठीक है। रन करते हैं, चेक करते हैं अपना आउटपुट। सो रन करता हूँ मैं इसको। ओके, सो हमारे पास एक एरर आ रहा है, चेक कर लेते हैं क्यों आ रहा है। Select job title, company, average salary, यहाँ पे एलियाज सेट कर रहे हैं। सो कंपनी एंड यहाँ पे हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, कॉमा देना पड़ेगा। सो सिलेक्ट करता हूँ मैं अब। आगे हमारे पास जॉब टाइटल, लोकेशन एंड उसका एवरेज सैलरी क्या है, वो चीज़ें हमारे पास आ गया है, ठीक है। चेक कर लेते हैं अपना जो सॉल्यूशन है, मैच करते हैं स्लाइड के सॉल्यूशन से। क्या है हमारे पास, select job title, company location, दो कॉलम हम लोग सिलेक्ट कर रहे हैं। एवरेज को as a alias average salary set कर रहे हैं। वेयर कंडीशन में लिख रहा हूँ इन ऑपरेटर का यूज करके कंप्लीट जो है एवरेज सैलरी फाइंड आउट कर रहा हूँ पार्टिकुलर जॉब्स के लिए, ठीक है। तो सेम हमारे पास था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर 20 और Intermediate क्वेश्चन का, Intermediate पेपर का लास्ट क्वेश्चन। सो उसको मैं क्या करता हूँ, एज ए असाइनमेंट आपको देता हूँ, 2 question as a assignment Intermediate में, ठीक है। क्या है हमारे पास question, what is the average salary for each degree level, based upon the degree level हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें फाइंड आउट करना है average location and what is the total number of jobs available for each degree level. दो क्वेश्चन है हमारे पास, first average salary based upon the degree, second total number of jobs कितने अवेलेबल है बेस्ड अपॉन द डिग्री। तो वो चीज़ हमें फाइंड आउट करना था। सिमिलर हम लोग क्या फाइंड आउट किए थे, एक एक्सपीरियंस लेवल के लिए सिमिलर हम लोग क्वेश्चन फाइंड आउट किए थे, राइट, क्वेश्चन नंबर 18 और 17 में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है आपको एज ए असाइनमेंट बनाना है एंड आंसर में इसका आंसर बताना है, ठीक है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पेपर की तरफ, और वो क्या है हमारे पास, वो है हमारे पास एडवांस क्वेश्चन, और इस वीडियो का last part advance series start करते हैं अब हम लोग अपना एडवांस सीरीज एंड देखते हैं अपने एडवांस सीरीज का फर्स्ट क्वेश्चन। क्या है हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन एडवांस सीरीज का, what are the top 5 job titles with the highest salary and what is the name of the company that offers the highest salary for each job title. हमें फाइंड आउट करना है टॉप 5 सबसे highest paying job titles and what is the company name, कौन सा ऐसा कंपनी है जो कि सबसे ज़्यादा हाईएस्ट पे करता है मेंबर को और एम्प्लॉय को, ठीक है। तो वो सारी इन्फॉर्मेशन हमें फाइंड आउट करना है। चलो SQL का क्वेरी लिखते हैं। जैसे कि हमें क्या क्या चाहिए, जॉब टाइटल्स एंड कंपनी का नाम चाहिए, दो चीज़ें चाहिए जो कि हाईएस्ट एवरेज पे करता है, ठीक है, हाईएस्ट सैलरी पे करता है। सो सिलेक्ट क्या चाहिए, जॉब टाइटल चाहिए। So select job titles, average, average नहीं मैक्सिमम सैलरी हमें फाइंड आउट करना है, राइट। सो मैक्सिमम सैलरी From where, from jobs, from jobs. एक और इंफॉर्मेशन हमें चाहिए, क्या? कंपनी नेम। हमें क्या चाहिए? Company name, name of the company that offers the highest salary for each job title. यहाँ पे हमें कंपनी नेम चाहिए। तो चलो देख लेते हैं क्या है हमारे पास यहाँ पे टेबल में। आई आईडी है, वर्क ईयर है, ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस। सो यहाँ पर हमारे पास कंपनी नेम नहीं है फर्स्ट जॉब टेबल में। देख लेते हैं अपने सेकेंड टेबल को। सो सेकेंड टेबल में जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास आईडी है एंड कंपनी नेम है। सो यहाँ पे हम लोग जैसे कि दो टेबल यूज करने वाले हैं, it means कि हम लोग यहाँ पे ज्वाइन फंक्शन का यूज करने वाले हैं, राइट। हम लोग यहाँ पे ज्वाइन फंक्शन का यूज करने वाले हैं। तो चलो यहाँ पे सबसे पहले मैं कंपनी डिफाइन करता हूँ। सो मैक्सिमम सैलरी, और इसको मैं क्या करता हूँ एज ए एलियास सेट कर देता हूँ। सो मैक्स सैलरी, और सेकेंड हमें क्या चाहिए, कंपनी का नाम। So company name from where, from jobs. And उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ज्वाइन फंक्शन यूज करना पड़ेगा। सो अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इनर ज्वाइन यूज करता हूँ। Inner join on which basis, किस बेसिस पे हम लोग दोनों टेबल को ज्वाइन करेंगे, सो वो चेक कर लेते हैं। सो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे कंपनीज टेबल में जो है हमारे पास आईडी कॉलम है जो कि कॉमन है, एंड जॉब्स में हमारे पास आईडी टेबल है। सो दोनों टेबल में एक आईडी जो कॉलम है वो कॉमन है। So based upon the ID column हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको ज्वाइन कर सकते हैं। सो चलो इसको मैं कॉपी करता हूँ यहाँ पे, inner join, inner join companies and on, on jobs ID equal to companies dot ID. So based upon the ID हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे ज्वाइन कर रहे हैं दोनों टेबल को। एंड उसके बाद हम लोग ग्रुप बाय यूज करेंगे। सो ग्रुप बाय क्या, job title, job title and order by use कर रहे हैं हम लोग। So order by highest, uh, maximum salary, maximum salary. And जैसे कि हमें पता है हमें फाइंड आउट क्या करना है, top 5 job titles. So top 5 job titles के लिए हमें डिफाइन करना पड़ेगा क्या, लिमिट, लिमिट सेट करना पड़ेगा। सो डिसेंडिंग लिमिट क्या, लिमिट 5। सिलेक्ट करता हूं मैं कंप्लीट क्वेरी को, रन करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास जॉब टाइटल आ चुका है, मैक्सिमम सैलरी आ चुका है एंड कंपनी का नाम आ चुका है। जैसे कि मैं ये टेबल जो है कंपनी नेम कंपनीज करके जो है यहाँ पे हमारे पास टेबल है, इसको मैं खुद से क्रिएट किया हूँ, तो इसीलिए मैं कुछ भी नाम यहाँ पे दे दिया हूँ, क्योंकि मुझे कुछ एडवांस क्वेश्चंस आप लोगों के लिए बनाना था, ठीक है। तो इसीलिए मैं रैंडम यहाँ पे नाम दे दिया हूँ कंपनी का। तो ये हमारे पास आ चुका है। क्या था हमारे पास क्वेश्चन, क्वेश्चन था हमारे पास what are the top 5 job titles with the highest salary. Highest salary के साथ कौन सा ऐसा जॉब टाइटल्स है और कौन सा कंपनी है जो कि सबसे ज़्यादा ऑफर कर रहा है पेमेंट। सो ये कंपनी है जेकेएल, जेकेएल कौन से प्रोफाइल के लिए, डेटा साइंटिस्ट के लिए, बीआई एनालिस्ट के लिए, एमएल इंजीनियर के लिए, Data Science मैनेजर के लिए and head of data science के लिए। तो ये हमारे पास सॉल्यूशन हो गया इस क्वेरी का। इस क्वेरी का हमारे पास ये कंप्लीट सॉल्यूशन हो गया। मैच करते हैं अपने सॉल्यूशन को अपने स्लाइड से। सो चेक करता हूँ मैं अपना स्लाइड, क्या है हमारे पास स्लाइड में आंसर।
Select job titles, maximum salary as a alias highest salary हम लोग सेट कर रहे हैं। कंपनी नेम, और कंपनी नेम जैसे कि हमें पता है दूसरे टेबल में, तो हम लोग यहाँ पे क्या यूज कर रहे हैं, इनर ज्वाइन यूज कर रहे हैं। ऑन व्हिच बेसिस, आईडी के बेसिस पे हम लोग दो टेबल को ज्वाइन कर रहे हैं। ऑर्डर बाय कर रहा हूँ मैं जॉब टाइटल को, एंड ऑर्डर ग्रुप बाय कर रहा हूँ जॉब टाइटल को, एंड ऑर्डर बाय अप्लाई कर रहा हूँ कहाँ पे, हाईएस्ट सैलरी पे, एंड डिसेंडिंग करके यहाँ पे लिमिट 5 कर दे रहा हूँ क्योंकि हमें टॉप 5 कंपनी का नाम चाहिए था। ठीक है, तो ये हमारे पास इसका सॉल्यूशन हो गया। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या हमारे पास next question, question number 22, advance. What is the total number of jobs available for each job title? What is the total number of jobs available for each job title and what is the number of company that offers the highest salary for each job title? Highest salary कौन सा कंपनी है जो कि हाईएस्ट सैलरी ऑफर कर रहा है कौन से जॉब टाइटल के लिए। सिमिलर टाइप का क्वेश्चन है, सिमिलर टाइप का जो कि अभी हम लोगों ने किया। इसको मैं क्या करता हूँ, एज ए असाइनमेंट आपको देता हूँ। ठीक है, सॉल्यूशन मैं आपको शो कर देता हूँ क्या है हमारे पास सॉल्यूशन। सो सॉल्यूशन क्या है हमारे पास, फर्स्ट तो आप यहाँ पे ज्वाइन फंक्शन लगाओगे, किस बेसिस पे, आईडी के बेसिस पे, एंड उसके बाद आपको कंडीशन लिखना पड़ेगा, कौन सा, वेयर कंडीशन, जहां पे आप सैलरी इक्वल टू डिफाइन करोगे किसको, मैक्सिमम सैलरी फाइंड आउट करेंगे, एंड सेकेंड वेयर कंडीशन आप डिफाइन करोगे जॉब टाइटल, वहां से जॉब्स जो यहाँ पे हमारे पास जो है जॉब्स, उससे आप फाइंड आउट करोगे किसको, टाइटल को। ठीक है, तो यह थोड़ा सा मैं आपको बस हिंट दे दिया हूँ, इसको आपको खुद से बनाना है। सेम टाइप का हमारे पास क्वेश्चन है ये। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या है हमारे पास next question, what are the top 5 city with the highest average salary. Again same type का क्वेश्चन है हमारे पास, सेम टाइप का क्वेश्चन है, what are the top 5 cities with the highest salary and what is the name of the company that offer the highest city, highest salary in each city. पहले हम लोगों ने क्या सोल्व किया था, कंपनी सोल्व किया था कि, कि कौन सा कंपनी है जो कि हाईएस्ट पेमेंट पे करता है। अभी क्या है हमारे पास, अभी हाईएस्ट पे जो कंपनी कर रहा है वो किस सिटी में अवेलेबल है, वो भी चीज़ें हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे हमें क्या डिफाइन करना पड़ेगा, हमें लोकेशन डिफाइन करना पड़ेगा। चलो इसके लिए मैं SQL का क्वेरी लिख देता हूँ आप लोगों के लिए। सो SQL का क्वेरी लिखते हैं इसके लिए हम लोग। सो क्या करेंगे, सबसे पहले हमें क्या चाहिए, सिलेक्ट, और जैसे कि हमें लोकेशन फाइंड आउट करना है, सो इसके लिए हमें क्या चाहिए, कंपनी का लोकेशन हमें चाहिए। So company location, select company location, और हमें क्या चाहिए, एवरेज सैलरी हमें चेक करना है। सो एवरेज सैलरी कौन से टेबल से हमें आ रहा है ये, सो ये जो आ रहा है फ्रॉम जॉब्स टेबल से, बट, बट हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें कंपनी का नाम भी चाहिए। सो उसके लिए हम लोग क्या करना पड़ेगा, कंपनी नेम डिफाइन करना पड़ेगा। सो एज एवरेज सैलरी मैं इसको एज ए एलिया सेट करता हूँ, कंपनी नेम डिफाइन करता हूँ। So average salary comma company name, और यहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे, यहाँ पे हम लोग same function same inner join मैं यूज करने वाला हूँ। So inner join on which basis, ID के बेसिस पे, एंड ग्रुप बाय किसको करूंगा इस बार, कंपनी लोकेशन को।
So group by company location and order by क्या करेंगे हम लोग, ऑर्डर बाय कर रहा हूं मैं किसको, एवरेज सैलरी को, एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में, डिसेंडिंग ऑर्डर में लिमिट सेट कर रहा हूं क्या, फाइव। क्यों फाइव सेट कर रहा हूं, क्योंकि हमें टॉप फाइव सिटी का नाम चाहिए। चलो सिलेक्ट करता हूँ कंप्लीट क्वेरी को, रन करता हूँ। सो जैसे कि यहाँ पे लुक लग रहा है हमें कि एक एरर आने वाला है, बट नहीं आया। चलो अच्छा यहाँ पे इसलिए आ रहा था, ठीक है। सो हमारे पास कंपनी लोकेशन आ चुका है, एवरेज सैलरी आ चुका है एंड कंपनी का नाम आ चुका है। सेम हमें क्वेरी लिखना था, right. What are the top five cities with the highest salary and what is the name of the company. So company का नेम आ चुका है हमारे पास, लोकेशन कौन सा है एंड एवरेज सैलरी क्या है, वो सारे इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ चुका है, ठीक है। आंसर मैच कर लेते हैं अपने स्लाइड से, क्या है हमारे पास आंसर यहाँ पे, select company name, company location, average salary as a alias हम लोग सेट कर रहे हैं, कंपनी नेम फाइंड आउट कर रहे हैं, इनर ज्वाइन करके ग्रुप बाय में company location and order by में हम लोग सेट कर रहे हैं क्या, एवरेज सैलरी। अगर आपको group by and order by clear नहीं है so make sure you can watch the video first, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्या हमारे पास next question, what is the average salary for each job title in each company. What is the average job salary for each job title in each company. Every company में अब हमें फाइंड आउट करना है क्या, average salary. And what is the rank of job title, rank of job title, it means यहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे, विंडो फंक्शन यूज करने वाले हैं हम लोग, ठीक है। Within each company based on the average salary. So हमें रैंक भी फाइंड आउट करना है किसका, ईच जॉब टाइटल का विद इन अ कंपनी, ठीक है। सो चलो इसके लिए अब हम लोग क्वेरी लिखते हैं। यहाँ पे हम लोग रैंक फंक्शन का यूज करने वाले हैं, विंडो फंक्शन। सो चलो इसको मैं क्लोज करता हूँ। सबसे पहले क्वेरी लिखते हैं। सो क्या सिलेक्ट क्या क्या चाहिए हमें, जॉब टाइटल चाहिए एंड कंपनी का नाम चाहिए। So company name and second हमें क्या चाहिए, जॉब टाइटल चाहिए था मुझे। So select job title, company name and average salary हमें फाइंड आउट करना है। सो एवरेज सैलरी के लिए क्या करेंगे हम लोग, एवरेज फंक्शन का यूज करेंगे। Average salary from where, from इसको एज ए एलियाज सबसे पहले सेट कर लेते हैं। सो एच एवरेज सैलरी कहाँ से आ रहा है हमारे पास ये डेटा, ये जो डेटा आ रहा है फ्रॉम जॉब्स टेबल से आ रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो इनर फंक्शन मैं डिफाइन कर देता हूँ। सो इनर फंक्शन एंड इसको हम लोग ग्रुप बाय कर लेते हैं। सो ग्रुप बाय किस बेसिस पे करेंगे, जॉब टाइटल के बेसिस पे एंड कंपनी के बेसिस पे। So job title, company name and अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे रैंक फंक्शन यूज करने वाले हैं। क्यों रैंक फंक्शन यूज करने वाले हैं उसको समझ लेते हैं। यहाँ पे क्या है, what is the average salary for each job title in each company, तो वो फंक्शन हम लोगों ने यहाँ पे डिफाइन कर लिया। अब हम लोग क्या है, and what is the rank of each job title within each company based upon the salary, based upon the average salary हमें रैंक भी डिफाइन करना है। सो चलो उसके लिए अब हम लोग रैंक डिफाइन करते हैं। सो रैंक, रैंक ओवर, यहाँ पे हम लोग क्या यूज करने वाले हैं, पार्टीशन बाय यूज करने वाला हूं मैं। सो पार्टीशन पार्टीशन बाई, अगर आपको विंडो फंक्शन क्लियर नहीं है क्या होता है, कैसे काम करता है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, make sure you can watch the video guys, ठीक है। सो पार्टीशन बाई हम लोग क्या करेंगे, कंपनी नेम डिफाइन करेंगे। So partition by based upon the company name हम लोग क्या कर रहे हैं, पार्टीशन में डिफाइन कर रहे हैं। एंड ऑर्डर बाई, क्यों क्यों हम लोग यहाँ पे पार्टीशन कंपनी नेम पे डिफाइन कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे मेंशन है job title within each company based upon the average salary. So हमें जो रैंक अप्लाई करना है क्या, कंपनी के बेसिस पे जॉब टाइटल को डिवाइड करना है। सो इसीलिए हम लोग यहाँ पे कंपनी नेम यहाँ पे मैं डिफाइन किया हूँ, पार्टीशन कर रहा हूँ based upon the company. Order by क्या कर रहा हूँ यहाँ पे, order by average salary, order by average salary, और इसको एज अ डिसेंडिंग ऑर्डर में मैं डिफाइन कर देता हूँ एंड इसको as a as a alias set कर देता हूँ, like as salary rank. Select करता हूँ रैंक, सेलेक्ट करता हूँ इस चीज़ को एंड रन करते हैं फिर से। सो, हमारे पास एक एरर आ रहा है, क्या एरर आ रहा है देख लेते हैं थोड़ा सा। So job title, company name, average salary as alias हम लोगों ने सेट कर दिया, ठीक है। Rank over partition by company name हम लोगों ने डिफाइन किया। ऑर्डर बाय यहाँ पे क्या है, एवरेज सैलरी हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं, ठीक है। डिसेंडिंग ऑर्डर में इसको ले रहे हैं। एज ए एलियाज मैं डिफाइन कर रहा हूँ यहाँ पे जॉब्स, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, इनर ज्वाइन अप्लाई कर रहा हूँ, कहाँ पे, आईडी के बेसिस पे इनर ज्वाइन अप्लाई कर रहा हूँ। एंड यहाँ पे हमारे पास एरर तो नहीं आना चाहिए, but let me check it out, let me run this one again. Okay, so यहाँ पे हमें एरर आ रहा है, क्यों, क्योंकि हमें यहाँ पे देना पड़ेगा कॉमा। रन करता हूँ अब मैं कंप्लीट चीज़ को। अभी देखो हमारे पास आ चुका है आउटपुट, क्या है यहाँ पे job title, company name, average salary and rank define हो गया है 1 2 3 4 5 6। क्यों, यहाँ पे हम लोग रैंक डिफाइन किए हैं, रैंक फंक्शन यूज किए। So 1 2 3 4 5 based upon the rank, based upon the salary, average salary हमारे पास रैंक डिफाइन हो चुका है। चलो फिर से क्वेश्चन समझते हैं। What is the average salary for each each job title. So job title है हमारे पास यहाँ पे, एवरेज सैलरी है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, job title in each company and what is the rank of each job title within each company based upon the क्या, बेस्ड अपॉन एवरेज सैलरी जो है, based upon the average salary हमें रैंक डिफाइन करना था कहाँ पे, कंपनी के अंदर ही, कंपनी के अंदर ही। तो यहाँ पे जैसे कि देख सकते हो एबीसी कंपनी जो है, सबसे पहले एबीसी कंपनी का रैंक डिफाइन हुआ है, ठीक है, एबीसी कंपनी। उसके बाद फिर डीईएफ जो कंपनी है, डीईएफ कंपनी, उसका रैंक डिफाइन हुआ है। उसके बाद फिर से यहाँ पे आप जीएचआई जो कंपनी है उसका based upon the average, based upon the average salary, based upon job title जो है रैंक डिफाइन हुआ है, ठीक है। So one by one based upon the company name, इसीलिए हम लोग यहाँ पे पार्टीशन बाय किए हैं। क्या पार्टीशन बाय क्या किए हैं हम लोग यहाँ पे, पार्टीशन बाय कंपनी नेम किए हैं, क्योंकि कंपनी नेम को पार्टीशन में हम लोग डिवाइड कर रहे हैं। ABC first company first partition, DEF second partition, GHI third partition company, and based upon the company name हम लोग क्या कर रहे हैं, रैंक डिफाइन कर रहे हैं, ठीक है। सॉल्यूशन मैच करते हैं अपने स्लाइड में।
चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में, सॉल्यूशन मैच करते हैं। So select job title, company name, average and rank apply कर रहे हैं किस बेसिस पे, पार्टीशन बाय कंपनी नेम के बेसिस पे। ऑर्डर बाय कर रहे हैं क्या, एवरेज सैलरी को। इनर ज्वाइन कर रहे हैं based upon the ID and group by कर देना है किसको, टाइटल को एंड कंपनी नेम को। ठीक है, तो हमारे पास ये आउटपुट आ चुका है जो हमें चाहिए था। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 25। क्या है हमारे पास question number 25, what is the total number of jobs available for each job title in each location. कौन कितना जॉब अवेलेबल है जॉब टाइटल के बेसिस पे एंड लोकेशन के बेसिस पे, and what is the rank of each job title within each location. पहले क्या था, कंपनी के बेसिस पे हमें डिफाइन करना था, यहाँ पे क्या है, लोकेशन के बेसिस पे हमें डिफाइन करना है on the total number of jobs. So same हम लोग यहाँ पे रैंक, रैंक फंक्शन का यूज करने वाले हैं। तो चलो इसको एज ए असाइनमेंट देता हूँ मैं, सोल्यूशन यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, क्या है हमारे पास solution, select job title, company location, count कर रहे हैं हम लोग number of jobs, rank use कर रहे हैं। सो जैसे कि यहाँ पे लोकेशन के बेसिस पे हम लोग कर रहे हैं, सो लोकेशन क्वेश्चन में क्या है हमारे पास, क्वेश्चन पूछ रहा है rank based upon what, based upon location. So इसीलिए हम लोग यहाँ पे क्या डिफाइन कर रहे हैं, पार्टीशन बाय लोकेशन कर रहे हैं एंड देन सेम चीज हम लोग डिफाइन कर रहे हैं। ठीक है, इसको आपको एज ए असाइनमेंट बना के मुझे आंसर में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 26। क्या है हमारे पास question number 26, what is the average salary for each job title in each location. Average salary find out करना है ईच जॉब टाइटल के लिए based upon location, and what is the name of the company that offers the highest salary. First क्या है, एवरेज सैलरी फाइंड आउट करना है, and what is the name of the company that, कौन सा कंपनी है जो कि सबसे ज़्यादा सैलरी ऑफर करता है, and each job title in each location. Job title के बेसिस पे एंड लोकेशन के बेसिस पे हमें फाइंड आउट करना है average salary and highest salary. ठीक है, इसको भी आपको एज ए असाइनमेंट कंप्लीट करना है। यहाँ पे भी आप क्या करोगे, फर्स्ट तो आपको ज्वाइन फंक्शन यूज करना पड़ेगा दोनों टेबल को ऐड करने के लिए, एंड उसके बाद आप क्या करोगे, वेयर कंडीशन अप्लाई करोगे। ठीक है, सो ये भी आपको एज ए असाइनमेंट में दे रहा हूँ। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या है हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका सॉल्यूशन यहाँ पे मैं थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ, आप यहाँ पे देख लो। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, आपको ये कंप्लीटली खुद से बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, next question, what are the top 5 companies with the highest average salary for data scientist partition. For data scientist partition, it means कि based upon the data scientist हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे कंडीशन लिखना पड़ेगा, and what is the rank of each company based upon average salary. Based upon the average salary हमें रैंक भी अप्लाई करना है कंपनी के बेसिस पे। ठीक है, चलो SQL का क्वेरी लिखना स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा डिफिकल्ट है, अगेन इसमें हम लोगों को विंडो फंक्शन यूज करेंगे, वेयर कंडीशन यूज करेंगे, inner, uh, like join condition use करेंगे, ज्वाइन फंक्शन यूज करेंगे, तो ये सारी चीज़ें हमें यूज करना है। तो चलो क्वेरी लिखते हैं इसके लिए। सिलेक्ट क्या क्या चाहिए, सबसे पहले हमें, हमें चाहिए company name. So select company name, कंपनी नेम और क्या करना है, एवरेज सैलरी फाइंड आउट करना है। सो एवरेज सैलरी और एज ए एलियाज मैं सेट कर देता हूँ, as a alias average salary. ये डेटा कहाँ से आ रहा है हमारे पास, ये जो डेटा आ रहा है हमारे पास जॉब टेबल से आ रहा है। रैंक फंक्शन का यूज करते हैं directly, rank, rank of order by, order by मैं क्या करने वाला हूँ, एवरेज, एवरेज सैलरी, और इसको मैं क्या करूंगा डिसेंडिंग ऑर्डर में एज ए एलियाज सेट कर देता हूँ। So descending as a alias salary rank, salary underscore rank, and अब हम लोग इनर फंक्शन यूज करने वाले हैं। सो इसको मैं सेम चीज़ मैं कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि बेस्ड अपॉन द आईडी हम लोग क्या कर रहे हैं, ज्वाइन कर रहे हैं। अब क्वेश्चन फिर से पढ़ते हैं। So what are the top 5 company with the highest average salary for the data scientist position. So हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हमें कंडीशन लिखना पड़ेगा वेयर क्या job title, where job title equal to क्या होना चाहिए, जॉब टाइटल इक्वल टू होना चाहिए Data Scientist. जॉब टाइटल क्या होना चाहिए, data scientist, and group by कर देंगे इसको। ग्रुप बाय किस बेसिस पे, कंपनी के नेम के बेसिस पे, एंड उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ऑर्डर बाय किस बेसिस पे, एवरेज सैलरी यहाँ पे हम लोग डिफाइन किए थे, उससे एवरेज सैलरी। अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए टॉप 5, सो डिसेंडिंग लिमिट 5 हम लोग अप्लाई कर देते हैं। यहाँ पे स्पेलिंग मिसमैच है, सो ग्रुप सिलेक्ट करता हूँ मैं कंप्लीट क्वेरी को, रन करते हैं। सो हमारे पास एक एरर आ रहा है। क्यों एरर आ रहा है, क्योंकि हमें यहाँ पे देना पड़ेगा क्या, कॉमा। सिलेक्ट करता हूँ कमी कंप्लीट कोड को, फिर से हमारे पास एरर आ रहा है, क्या आ रहा है, so company name comma average. Select करता हूँ कंप्लीट कोड को, फिर से रन करते हैं। देखो हमारे पास आ चुका है top 5 company name, average salary and rank भी डिफाइन हो रहा है। सो क्या है हमारे पास, वाईजेड जो कंपनी है उसका एवरेज सैलरी ये है, रैंक क्या है, फर्स्ट रैंक है। सेकेंड क्या है हमारे पास, V W X company name, average salary and rank. Same question था हमारे पास, क्या था question, what are the top 5 companies with the highest average salary for data scientist position and what is the rank of each company. Salary, average salary for data scientist position के लिए। सो Data Scientist पोजीशन के लिए ये रहा एवरेज, कंपनी नेम ये रहा, एंड बेस्ड अपॉन that हमारे पास क्या है, रैंक अवेलेबल है। चलो सोल्यूशन चेक कर लेते हैं अपने स्लाइड में, क्या है सोल्यूशन हमारे पास। Select company name, average salary as alias set कर रहे हैं, रैंक ओवर ऑर्डर बाय क्या कर रहे हैं हम लोग, एवरेज सैलरी 1 बाई 1, ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर में हम लोग कर रहे हैं। एंड उसके बाद इनर फंक्शन करके हम लोग वेयर कंडीशन कर रहे हैं, क्यों, क्योंकि हमें जॉब टाइटल सिर्फ डेटा साइंटिस्ट का ही चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और इस Intermediate सीरीज का लास्ट क्वेश्चन जो कि है आपको एज ए असाइनमेंट बनाना है। क्या है हमारे पास, What is the total number of jobs available for each years of experience in each location and what is the rank of each years of experience within each location based on the total number of jobs? Question को फिर से रिपीट करता हूं मैं, क्वेश्चन को फिर से रिपीट करता हूं। What is the total number of jobs available for each years of experience based upon the years of experience, कितने जॉब्स अवेलेबल है in each location, in each location, ठीक है, एवरी लोकेशन में, and what is the rank of each years of experience within each location based upon the number of jobs. So हमें रैंक भी डिफाइन करना है। सबसे पहले क्या फाइंड आउट करना है, टोटल नंबर ऑफ जॉब्स कितने अवेलेबल है based upon the number of experience every location में, एंड देन उस बेसिस पे हमें क्या करना है, रैंक डिफाइन करना है। चलो इसका सॉल्यूशन मैं शो करता हूँ आपको। सो क्या है हमारे पास सॉल्यूशन, सिलेक्ट एक्सपीरियंस लोकेशन, दो चीज़ हमें चाहिए। काउंट हम लोग, क्योंकि कंप्लीट काउंट करना है हमें कितने जॉब्स अवेलेबल है। रैंक हम लोग अप्लाई कर रहे हैं किस पे, partition by based upon the location, क्योंकि लोकेशन के बेसिस पे हमें पार्टीशन में डिवाइड करना है, ठीक है। एंड काउंट कर रहे हैं डिसेंडिंग ऑर्डर में, एंड देन हम लोग ग्रुप बाय करके एक्सपीरियंस लोकेशन को चेक कर रहे हैं। सो हमारे पास क्या आ रहा है आउटपुट, हमें आउटपुट आ जाएगा, ठीक है, कौन सा लोकेशन है, कितना जॉब्स अवेलेबल है, ठीक है, एंड उसका जॉब टाइटल क्या है। तो ये सारे लोकेशन इन्फॉर्मेशन, एक्सपीरियंस क्या है, लोकेशन क्या है, एंड कितने जॉब्स अवेलेबल है based upon the experience and based upon the location, वो चीज़ें हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। This is all about data science salary analysis project using SQL guys. Let me know your view in a chat section, कैसा लगा ये कंप्लीट projects. अगर आपको इसी टाइप का कंप्लीट SQL का project चाहिए, पाइथन का project चाहिए, then let me know in a chat section. And yes, please like the video, subscribe the channel and share with your friends. Thank you.